नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास में। और आज हम बात करने वाले हैं biharstet के 2024 के इकोनॉमिक्स पेपर 2 के बारे में, यानी कि क्लास 11th और क्लास 12th के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं बेसिकली, तो उस तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए आपको ये एनालिसिस करना होगा कि एक्चुअली एग्जाम्स में क्या सवाल पूछे जाते हैं। biharstet आप जानते हैं कि साल में दो बार अपने एग्जाम को कंडक्ट करता है, पेपर 1 और पेपर 2 लेकर आता है। अगर आप टीजीटी के लिए जा रहे हैं, क्लास 9 10th के लिए जा रहे हैं, तो फिर ऑब्वियस से आप पेपर 1 की बात करते हैं, सोशल साइंस के अंदर ही इकोनॉमिक्स का सेगमेंट रहता है। लेकिन जब पेपर 2 करते हैं क्लास 11th 12th के लिए, तो आपके पास पीजीटी लेवल का यानी कि इकोनॉमिक्स का एक सेपरेट पेपर रहता है जिसमें कंप्लीट 100 क्वेश्चंस आपको ट्राई करने होते हैं। इसी तरह biharstet का 2023 का पेपर भी मैं लेकर आऊंगा आप लोगों के साथ। बाकी सभी राज्यों के भी टीजीटी पीजीटी वहां के राज्य के जो टेट एग्जाम होंगे उनसे रिलेटेड भी लेकर आऊंगा। लेकिन आज की एनालिसिस कर लेते हैं जल्दी से शुरुआत। एक बार सभी लोग यस का कमेंट कर दें, सभी लोग इस वीडियो को शेयर कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें भाई। ये चैनल स्पेशली डेडिकेटेड है टीचिंग एग्जाम्स के लिए, आप जानते हैं, और ये है Careerwill TGT PGT। तो शुरुआत हो चुकी है और बिल्कुल यहाँ पर आप बिल्कुल स्टूडेंट हैं मेरे तो भी अच्छी बात है, मेरे स्टूडेंट नहीं है तो भी अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, मेरे स्टूडेंट आप बन जाएंगे। और ऑब्वियस है आपका सिलेक्शन में एक छोटा सा रोल मेरा भी होगा, Careerwill का भी होगा। शुरू करें आज की क्लास को। वेरी वेरी गुड मॉर्निंग सभी को। और लाइव आ चुके हैं भाई सभी स्टूडेंट, और पहले क्वेश्चन के साथ हम शुरुआत करेंगे 2024 के इस biharstet PGT level के पेपर के बारे में। पहला सवाल है, देखो यहां पर आपको याद रखना है कि जरूरी नहीं कि आंसर की में जो क्वेश्चंस दिए गए, जो आंसर दिए गए वो सही ही हो, उसमें बहुत सारे आंसर गलत भी होते हैं। आपको अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग ट्राई कर रहे हैं यहाँ पर, और बिल्कुल मुकेश हम उसके लिए आगे लेकर आने वाले हैं। वैसे आप जानते हैं कि हमारा इकोनॉमी स्पेशल बैच आता है जो ऑलरेडी आप जानते हैं कि सितंबर मंथ में यानी कि आ चुका है हमारा थर्ड ऑफ सितंबर से रजिस्ट्रेशन शुरू हुए थे, फिर सितंबर से बैचेस। ये पूरा biharstet कवर करता है आपका, सभी राज्यों के स्टेट कवर करता है, टीआरई कवर करता है, टीजीटी पीजीटी कवर करता है, और हमारा स्पेशली एक प्रैक्टिस बैच भी चल रहा है टीचिंग कैटेगरी में, आप वो भी कर सकते हैं। पहला सवाल है, इनमें से कौन अर्थशास्त्र के दायरे में नहीं आता? अब देखो, अर्थशास्त्र में धन और आय के वितरण के बारे में बात की गई है, अर्थशास्त्र में राष्ट्रों की वृद्धि और विकास यानी कि उनके ग्रोथ और डेवलपमेंट की बात की गई है, देश के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री का चुनाव कराने की बात है, देश में मूल्य वृद्धि के कारणों का अध्ययन करने की बात की गई। तो आप कहते हैं कि अर्थशास्त्र का मतलब होता है चॉइस करने से रिलेटेड, मैनेजमेंट करने से रिलेटेड, वो चीजें मनी से रिलेट करती हैं जो। और अगर आप इसका राइट आंसर सर्च करेंगे तो क्या मिलेगा? आपने कहा सर चुनाव करना या कराना इसका पार्ट नहीं हो सकता, देश के राष्ट्रपति से रिलेटेड कोई भी इसमें बात नहीं की गई, ना प्रधानमंत्री के बारे में की गई। The basic problem of the economics is, जो इकोनॉमिक्स की बेसिक प्रॉब्लम्स हैं जिन्हें हम सेंट्रल प्रॉब्लम्स भी कहते हैं, ये बेसिक प्रॉब्लम्स क्या है हमारी? What to produce, how to produce, for whom to produce या ऑल ऑफ these. देखो यहाँ पर जो आंसर दिया गया है वो how to produce यानी सेकंड को दिया गया, बी ऑप्शन को दिया गया, लेकिन हम जानते हैं ये तीनों की तीनों जो है ये सारे के सारे करेक्ट है यहाँ पर, क्योंकि एक प्रॉब्लम है जिसमें हम बात करते हैं चॉइस ऑफ प्रोडक्ट के बारे में, एक हम बात करते हैं चॉइस ऑफ टेक्नोलॉजी के बारे में, और एक हम बात करते हैं चॉइस ऑफ कंज्यूमर कैटेगरी के बारे में, यानी कि what to produce, how to produce and for whom to produce, all of these, ये तीनों जो है हमारी बेसिक और सेंट्रल प्रॉब्लम्स हैं। आर्थिक समस्या मूलतः किसकी समस्या है? अगर इसको मूलतः समस्या माना जाए, जोड़ा जाए और उसको देखा जाए तो ये किससे रिलेट करती है? उपभोक्ता की मांग से, फर्मों की आपूर्ति से, चुनाव से। अब यह चुनाव जो वर्ड है देखो याद रखना, यह चुनाव नहीं है, यहाँ चुनाव का मतलब होता है चॉइस से। यहां पर मैं थोड़ा करेक्शन कर देता हूं भाई, यहां पर इसका मतलब ऑफ चॉइस है, यानी कि चॉइस करने से है। तो आप कहेंगे इकोनॉमिक्स में क्योंकि हम जानते हैं संसाधनों की मात्रा हमेशा लिमिटेड होती है, सीमित होती है, और हम जो बात कर रहे होते हैं हमारी इच्छाओं के बारे में वो हमेशा अनलिमिटेड होते हैं। इसीलिए आप कहेंगे सर जो आर्थिक समस्या होगी वो हमेशा चयन करने से, चॉइस करने से रिलेट करते हैं, चुनाव से। अब यह चुनाव का मतलब डिसीजन लेने से है, सिलेक्शन करने से है। यह चुनाव का मतलब किसी भी राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, एमपी, एमएलए, इसके चुनाव की बात नहीं हो रही है। ये इलेक्शन वाला चुनाव नहीं, ये चॉइस वाला चुनाव है, चयन से रिलेट करती है। क्योंकि अगर उपभोक्ता की मांग से रिलेट करती है और फर्मों की आपूर्ति, ये दोनों भी ठीक हो सकते हैं इसका मतलब फिर तो, क्योंकि इसकी बात भी इकोनॉमिक्स में होगी, लेकिन मुख्यतः मूलतः किससे होगी, वो चयन करने से होगी। अर्थशास्त्र में अर्थव्यवस्था को सूक्ष्म एवं मैक्रो इकोनॉमिक्स यानी कि माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स में, सूक्ष्म और व्यापक में, माइक्रो और मैक्रो में, व्यष्टि और समष्टि में किसने विभाजित किया है, आपको यह बताना है। Who divide the economy into micro and macro economics. चलिए मेरे भाई जल्दी से इस बात को बताएं मुझे कि किसके द्वारा यह काम किया गया, किसके द्वारा यह बताया गया है। तो आप जानते हैं एडम स्मिथ जो है वो इकोनॉमिक्स के फादर कहलाते हैं। यहां पर अल्फ्रेड मार्शल जिनको माइक्रो इकोनॉमिक्स का फादर कहते हैं, अमर्त्य सेन है जो भारत में वेलफेयर इकोनॉमिक्स लेकर आए और ऑब्वियस है ये भारत में भारत रत्न और नोबेल प्राइज दोनों के विजेता हैं। लेकिन रैगनर फिशर नहीं है, वैसे फ्रिश उनका नाम होना चाहिए, रैगनर फ्रिश के नाम से एग्जैक्टली नेम जो उनका है, जिन्हें माइक्रो और मैक्रो ये दोनों टर्म्स दी है, रैगनर फ्रिश कहा जाता है जिन्हें।
Production possibility curve will be a straight line if, जो पीपीसी कर्व होगा वो सीधा एक स्ट्रेट लाइन के तौर पर होगा। देखो अमूमन जो पीपीसी कर्व होता है वो इस शेप में होता है और इसकी वजह जो होती है वो है मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इंक्रीज करती है, यानी यहाँ जो इसकी शेप रहती है इसे कहते हैं increasing marginal opportunity cost, MOC. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, जब ये इंक्रीज करती है तो ये कॉन्केव नेचर का बनता है। लेकिन जब इसी बात को मैं कह दूँ कि मान लीजिए अगर पीपीसी कर्व इस शेप में बनने लग जाए, तब आप कहेंगे इसका मतलब है कि जो एमओसी है, मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, वो डिक्रीज कर रही है, कम हो रही है, इसलिए ये इस तरह का कॉन्वेक्स नेचर का हो जाएगा। लेकिन अगर हम बात करें इसी चीज के बारे में कि ये बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन हो जाए, इस तरह की अगर स्ट्रेट लाइन हो जाएगा भाई, तो आप कहोगे सर यहाँ पर कहेंगे कि उसका कांस्टेंट मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो जाएगी, यानी सीमांत अवसर लागत ये डिसाइड करती है कि उसकी शेप कैसी होने वाली है। और आपने कहा ये तीनों पॉसिबिलिटीज यहाँ पर होंगे। चलिए कोई बात नहीं है भाई, गुड मॉर्निंग भाई अमित कुमार, ये कैसे पॉसिबल है भाई? तो जब सीमांत अवसर लागत हमारी स्थिर होगी, मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कांस्टेंट होगी, तो ये एक सीधी रेखा के रूप में बनेगा। सामान्य तौर पर अगर बात करें ये कॉन्वेक्स कॉन्केव कहलाती है शेप और ये कॉन्वेक्स कहलाती है। तो राइट आंसर ए होने वाला है कि जब वो कांस्टेंट होगी, स्थिर होगी। अगला सवाल है अकॉर्डिंग टू, किसके द्वारा कहा गया उत्पादन संभावना वक्र वह वक्र है जो ऐसी वस्तुओं के सभी संयोजनों को दर्शाता है जिनकी अधिकतम मात्रा में उत्पादन पूर्ण रोजगार की स्थिति में सभी उपलब्ध कारकों की सहायता से कर सकते हैं। यानी पीपीसी हमें कॉम्बिनेशन बताता है, जब हम अपनी टेक्नोलॉजी और अपने सभी रिसोर्सेज को फुल्ली यूटिलाइज करते हैं तो हम गुड्स एक्स का और गुड्स वाई का, गुड्स एक्स और गुड्स वाई के कौन-कौन से कॉम्बिनेशन का प्रोडक्शन कर सकते हैं। चलिए भाई बताइएगा मुझे जल्दी से, तो आप क्या कहेंगे सर एक्स और वाई के जो कॉम्बिनेशन है, इसकी जो टर्म दी गई है ये एक्चुअली एक स्टेटमेंट है जे आर हिक्स के द्वारा। ये किसके द्वारा दी गई है? हिक्स के द्वारा दी गई है। मेरी बात ध्यान से समझिएगा, जे आर हिक्स के द्वारा। देखो इसे पिछला वाला जो सवाल पूछा गया था आपसे क्वेश्चन नंबर पाँच में, वो ये कह रहा था कि अगर एक सीधी रेखा के रूप में बनाया जाए, अगर पीपीसी कर्व जो है वो एक सीधी रेखा के रूप में बनाया जाए तो उसका अर्थ ये होगा कि उसकी सीमांत अवसर लागत, यानी जब हम एक प्रोडक्ट का सिलेक्शन करेंगे एक्स का तो हमें वाई को रिड्यूस करना पड़ेगा, उसे कहते हैं सीमांत अवसर लागत। सामान्य तौर पर यह अवसर लागत बढ़ती है, इसीलिए कॉन्केव नेचर का बनता है। लेकिन अगर ये कांस्टेंट हो जाए तो ये सीधी रेखा बिल्कुल बराबर बराबर यहाँ पर इंक्रीज और डिक्रीज होगा, इसलिए स्ट्रेट लाइन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? The relationship between the quantity demanded and the price, जो क्वांटिटी डिमांडेड है और प्राइस है, इसके बीच में जो रिलेशन होगा उसे क्या कहा जाएगा? चलिए भाई बताएँ मुझे कि इसके बीच के संबंध को हम किस नाम से जानते हैं, क्या कहा जाता है उसे? लॉ ऑफ द स्टेट कहते हैं, लॉ ऑफ डिमांड कहते हैं, लॉ ऑफ सप्लाई कहते हैं, क्या कहते होंगे भाई उसे? चलिए, तो आप कहेंगे सर इसी को तो हम लॉ ऑफ डिमांड कहते हैं, मांग का नियम कहते हैं, और यही हमें बताता है कि जैसे जैसे हमारा प्राइस अप करता है, इंक्रीज करता है नॉर्मल गुड्स के केस में, वैसे वैसे हमारी जो डिमांड होती है वो डिक्रीज, यानी इन दोनों के बीच में सामान्य तौर पर बात की जाए तो इनवर्स रिलेशन देखने को मिलता है। ऑप्शन बी को डिटेल बता दीजिएगा भाई, मैंने बता दिया था ऑलरेडी, ठीक है। तो ये बात आप याद रखेंगे, मांग का नियम कहा जाता है। और आपको यह भी पता है इस मांग के नियम के कारण ही जो डिमांड कर्व बनता है सामान्यतः वो इस तरह के शेप में बनता है, डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है डिमांड कर्व। और उसकी वजह ये होती है कि जब कोई चीज महँगी होती है तो हम उसे खरीदना कम कर देते हैं, खरीदना छोड़ देते हैं। इसके पीछे की वजह को हम कहते हैं law of diminishing marginal utility, क्योंकि जैसे जैसे हम किसी एक वस्तु का इस्तेमाल करते हैं वैसे वैसे हमें जो प्राप्त होने वाली मार्जिनल यूटिलिटी है, जो सीमांत उपयोगिता है, वो हमारी घटती जाती है, कम होती जाती है। इस कारण जब किसी प्रोडक्ट की कीमतें बढ़ती हैं तब हम उसकी मांग कम कर देते हैं। सर यही है लॉ ऑफ डिमांड। चलिए, the relationship between the price and the quantity demanded, same सवाल दोबारा पूछा गया कि प्राइस में और क्वांटिटी डिमांडेड में ये कैसा संबंध होता है, प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड के अंदर कैसा संबंध रहता है। जल्दी से आप मुझे बताएँ भाई संबंध के बारे में क्या लगता है भाई आपको यहाँ पर किस तरह का संबंध इसमें रह सकता है। तो आपने कहा जी एक चीज बढ़ेगी और एक कम होगी, तो इसी को आपने इनवर्स कहते हैं, हिंदी में विलोम कहते हैं, इनवर्स कहते हैं, क्योंकि प्राइस के अप होने पर सामान्य तौर पर आप देखिए उसकी डिमांड डिक्रीज करती है या प्राइस के डिक्रीज करने पर डिमांड इंक्रीज करती है। और इसके रीजन भी मैंने आपको दिया है, कारण भी दिया है, घटती हुई सीमांत उपयोगिता के नियम के कारण। आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच कितनी होती है? जो वस्तुएँ आवश्यक होती हैं उनकी मांग की लोच कितनी होगी? चलिए भाई बताएँ मुझे, आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच क्या होने वाली है? देखो जितनी भी वस्तुएँ हैं और जो आवश्यक हैं अपने आप में, याद रखना उनके बारे में बात आती है जो अति आवश्यक है, क्योंकि लोच की देखो पाँच वैरायटी हैं, एक भी होती है, एक से ज्यादा भी होती है, एक से कम भी होती है, याद रखना ग्रेटर देन वन भी होती है, लेस देन वन भी होती है, जीरो भी रहती है और इनफाइनाइट भी रहती है। अब बेसिक तौर पर हम कहते हैं कि जो अति आवश्यक हैं, जो अति आवश्यक हैं, बहुत ज्यादा आवश्यक हैं, जैसे कि नमक है बेसिक तौर पर, दवाई है, जिनकी मात्रा में कोई कमी नहीं की जा सकती, उसकी जीरो आती है। नमक है, दवाई है, उनमें जीरो आती है। और जो आवश्यक वस्तुएँ हैं, इसका अर्थ यह बना कि कीमत में परिवर्तन होने पर बहुत अधिक प्रभाव नहीं पड़ता। जो हमारी खाद्य वस्तु, खाने पीने की चीजें होती हैं, आवश्यक वस्तुएँ होती हैं, यानी कीमत का मांग पर कम प्रभाव होता है। कीमत का मांग पर जो प्रभाव पड़ता है पर वो कम प्रभाव पड़ता है, बहुत रेयर इफेक्ट करता है, क्योंकि जरूरी चीजें हैं, खाने पीने की चीजें हैं, वो तो हमें खरीदनी ही होंगी सर, चाहे महँगा हो जाए या सस्ता हो जाए। तो आपने कहा इसको हम एक से कम मानते हैं, इसे लेस देन वन मानते हैं। और जो लग्जरी आइटम होते हैं, जो दिखावे की विलासिता की वस्तुएँ हैं, सोना चांदी जो हमारी जीवन की आवश्यक वस्तु नहीं है, उनकी मात्रा जो रहती है वो हमेशा एक से ज्यादा, क्योंकि उनको हम तब खरीदते हैं जनरली तौर पर जब उसके प्राइस में थोड़ा सा कुछ चेंज आता है और उसकी वजह से उसकी डिमांड बहुत ज्यादा इफेक्ट करती है, उसे कहते हैं ग्रेटर देन वन होती है। अगला क्वेश्चन है cardinal marginal utility approach assume. जो कार्डिनल तरीका है मार्जिनल यूटिलिटी का, देखो आपको याद रखना है कि दो तरीके हैं, एक कार्डिनल और एक ऑर्डिनल है। कार्डिनल और ऑर्डिनल है, और ये क्या कहता है सर? कार्डिनल ये कहता है कि जो बेसिकली यूटिलिटी है इसको मापा जा सकता है। कार्डिनल अप्रोच कहती है यूटिलिटी को मापा जा सकता है, लेकिन जो ऑर्डिनल यूटिलिटी है वो ये कहती है, वो कॉन्सेप्ट कहता है कि यूटिलिटी को मापा नहीं जा सकता। ये सभी इंडिपेंडेंट होती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो मनी की यूटिलिटी है वो हमेशा कांस्टेंट रहती है, वस्तुओं की यूटिलिटी हमेशा डिक्रीज करती है, पैसे की यूटिलिटी हमेशा सेम रहती है। और ये उपयोगिता की मापनीयता, ये भी बात सही है कि उपयोगिता को कार्डिनल अप्रोच कहती है माप सकते हैं, यानी ये सारी की सारी स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट होने वाली है, इसमें कोई भी इशू नहीं लगता हमें, एवरीवन is correct. चलिए भाई अगला क्वेश्चन क्या है जल्दी से बताएँ मुझे। As per the law of diminishing marginal utility when marginal utility is zero, total utility. बहुत आराम से सारी बातें हमने की हुई हैं सर, एज्यूम करता है कि ये सारी की सारी बातें सही हैं बिल्कुल। जल्दी से कमेंट कर देंगे कि आप मुझे बताएँ कि जो सीमांत उपयोगिता का ह्रास नियम है वो क्या कहता है, सीमांत उपयोगिता शून्य होते जब कुल उपयोगिता क्या होगी, आपने याद रखना है सर। अगर सीमांत उपयोगिता पॉजिटिव है तो कुल उपयोगिता बढ़ेगी, अगर सीमांत उपयोगिता शून्य है इसका मतलब है कुल उपयोगिता अधिकतम भी होगी, कांस्टेंट भी होगी। और अगर सीमांत उपयोगिता नेगेटिव हो जाए, अगर मार्जिनल नेगेटिव हो जाए तो टोटल जो है वो डिक्रीज करना शुरू कर देता है, ये इनके बीच में रिलेशन होगा। चलिए भाई रोशन यादव, उसकी क्लासेस अभी बंद चल रही हैं, लेकिन मैं जल्द ही शुरू करने वाला हूं। इस बार का दो दशहरे का गिफ्ट है वो करंट अफेयर्स के रूप में ही मैं आपको जरूर दूँगा। चलिए अगला पॉइंट क्या कहता है, in case of a right angled difference curve goods are, अगर कोई भी राइट एंगल्ड बनाया जाएगा, देखो सामान्य तौर पर आप देखो जो इंडिफरेंस कर्व होता है, आप कहेंगे सर इंडिफरेंस कर्व हमेशा ऐसा रहता है, सामान्यतः आईसी कर्व की शेप ऐसी होती है इसे कॉन्वेक्स कहते हैं। लेकिन अगर मैंने कहा दो गुड्स परफेक्टली सब्स्टिट्यूट हैं तो आईसी कर्व ऐसा भी होता है, पूर्ण प्रतिस्थापन होने पर अगर दो वस्तुएँ पूर्णतः प्रतिस्थापन है, परफेक्टली सब्स्टिट्यूट है, तो हमारा आईसी कर्व ऐसा भी हो सकता है। और इसी में अगर मैं कहूँ कि हमारा आईसी कर्व ऐसा भी हो सकता है अगर दो वस्तुएँ पूर्णतः पूरक हों।
अगर दो वस्तुएं पूर्णतः पूरक हो यानी कंप्लीटली जो हमारी कॉम्प्लीमेंट हो, परफेक्टली कॉम्प्लीमेंट हो, तो इसको हम राइट एंगल भी कह सकते हैं, साथ में एल शेप्ड भी कह सकते हैं बेसिकली। तो अब अब सवाल में आपको ध्यान में रखना है कि सर आपने तीनों बता दिए कि सामान्यता जो उदासीनता वक्र है वो हमेशा सी तरह का यानी कि डाउनवर्ड शेप में होगा, कॉन्वेक्स नेचर का होगा, क्योंकि सवाल में हमसे राइट एंगल्ड पूछा गया है यानी कि एल शेप्ड के बारे में, तो ये परफेक्टली कंपटीशन का होगा, एक दूसरे से पूर्णतः पूरक होंगे तब ये कर्व बनेगा। एमआरटीएस एल के जो लिखा हुआ है इसका अर्थ क्या है, ये किसको रिप्रेजेंट करता है? देखो एमआरटीएस क्या होता है, marginal rate of technical substitution. जो एमआरटीएस है ये इस तरह से लिखा है यहां पर, इसको यहां इस तरह से लिखना चाहिए एमआरटीएस एल के। सबसे पहले आपको याद रखना है कि एमआरटीएस जो निकाला जाता है ये निकाला कहां जाता है, ये किस चीज में रिलेट करता है। ये जो marginal rate of technical substitution MRTS है और इसका फॉर्मूला जो रहता है याद रखना वो रहता है एमपीएल अपॉन एमपीके, यानी कि मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर और मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ कैपिटल, ये इसको रिप्रेजेंट करता है। और ये एक्चुअल में होता है आइसोक्वांट कर्व। आपने पढ़ा होगा सर, आइसोक्वांट कर्व जो होता है ना उसके अंदर बनता है एमआरटीएस और ये डिक्रीज करता है, इसीलिए आइसोक्वांट कर्व कॉन्वेक्स नेचर का होगा, जिसे हिंदी में कहते हैं सम उत्पाद वक्र। ये बिल्कुल वैसे ही बनता है जैसे हमारा इनडिफरेंस कर्व बनता है। अब इनडिफरेंस कर्व होता है जो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को दर्शाता है और आइसोक्वांट कर्व होता है एमआरटीएस जो होता है वो प्रोड्यूसर के इक्विलिब्रियम को दर्शाता है। अब यहां पर बात समझना, तो आइसोक्वांट कर्व जो होता है वो प्रोड्यूसर का होता है, तो आप कहेंगे सर कंज्यूमर का कौन सा होता है, तो उसे कहते हैं इनडिफरेंस यानी अनाधिमान वक्र। जो इनडिफरेंस कर्व होता है, अगर यही सवाल आपसे पूछ ले कि इनडिफरेंस कर्व होता है जो बेसिकली अनाधिमान वक्र, उसके अंदर इसे एमआरएस कहते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन कहते हैं, तभी से एमआरएस कहते हैं, और वो बनाया जाता है बाय कंज्यूमर। तो ये दोनों डिफरेंस आपको याद रखने हैं। तो यहां जो राइट आंसर है वो निर्माता के द्वारा संतुलन होगा, यहां पर ना सोशल होगा ना पॉलिटिकल होगा। अब जानते हैं इंपॉर्टेंट ये था कि सर यहां पर या तो कंज्यूमर होगा या प्रोड्यूसर होगा। तो मेरे भाई बहुत अच्छे से बात समझ में आ रही है, लेकिन आपको मैं चाहता हूं भाई हर एक स्टूडेंट कम से कम एक बार इसे अपने सोशल मीडिया हैंडल पर, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो आप यूज करते हैं भाई, अपने इस क्लास को एक बार शेयर कर दें भाई, क्योंकि आप लोगों का होना बहुत जरूरी है इसके लिए। अगर मैं कोई भी एफर्ट्स कर रहा हूं आपके लिए तो आप अगर उसको रिसीव करने वाले होंगे तो ऑब्वियस है मैं ज्यादा प्रोवाइड करूंगा, कंपनी आपको ज्यादा प्रोवाइड करेगी, टीम आपको ज्यादा प्रोवाइड करेगी, लेकिन उसके लिए आपको एक बार मेहनत भी करनी पड़ेगी। और मुझे जल्दी से एक बार इसका इवेंट को शेयर कर दें और इसको लाइक भी कर दें। चलिए, उत्पादन फलन का क्या तात्पर्य होता है? प्रोडक्शन फंक्शन रेफर्स टू, ये प्रोडक्शन फंक्शन जो है ये किस चीज की बात करता है? देखो फंक्शन जो होता है ना वो हमेशा रिलेशन को बताता है।
जो फ़ंक्शन होता है वो हमेशा रिलेशन को बताता है और ये रिलेशन किसके बीच में होगा? डिमांड फ़ंक्शन भी होता है, सप्लाई फ़ंक्शन भी होता है, रेवेन्यू और कॉस्ट फ़ंक्शन भी होंगे। लेकिन डिमांड फ़ंक्शन का मतलब होता है डिमांड का फैक्टर के साथ रिलेशन, सप्लाई का मतलब है सप्लाई का फैक्टर के साथ रिलेशन, प्रोडक्शन का मतलब है इनपुट यानी कि जो फैक्टर है उन्हें इनपुट कहते हैं और जो हमारा रिटर्न मिल रहा है यानी प्रोडक्शन उसे आउटपुट कहते हैं। तो प्रोडक्शन फ़ंक्शन रेफर्स करता है इनपुट और आउटपुट जो है इनके बीच के रिलेशन को, इनके बीच के संबंध को। ये प्रीवियस ईयर एनालिसिस करा रहा हूँ मैं, ये इसलिए कराना बेहद जरूरी है आप लोगों को क्योंकि अगर आपको अपनी नॉलेज के बारे में पता है तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि एक्चुअली आपको रिक्वायर्ड किस नॉलेज की है। क्या एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं। अगर यही एनालिसिस नहीं किया आपने तो शायद वो पढ़ाई तो होगी लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड नहीं होगी। एग्जाम ओरिएंटेड करने के लिए कुछ चीजों को सीखते हुए चलेंगे। In which type of production function all the factors are variable, सारे के सारे फैक्टर वेरिएबल होते हैं। बताओ किस तरह के प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर, किस तरह के प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर सारे के सारे जो फैक्टर्स होते हैं वो वेरिएबल हो जाते हैं। जल्दी से कमेंट करेंगे भाई। सारे के सारे फैक्टर्स वेरिएबल हो जाते हैं। देखो हमारे पास दो चीजें होती हैं, एक को शॉर्ट रन कहा जाता है और एक को लॉन्ग रन कहा जाता है। अब ये जो शॉर्ट रन और लॉन्ग रन की बात हम करते हैं तो एक में हमारे पास एक फैक्टर वेरिएबल होता है और एक फैक्टर कांस्टेंट होता है, जबकि हम जानते हैं लॉन्ग रन के अंदर जिसे रिटर्न ऑफ टू स्केल कहा जाता है, पैमाने का प्रतिफल कहा जाता है सर, तो उसे कहा जाता है कि उसमें लॉन्ग रन में होगा और उसके सारे के सारे जो फंक्शंस होंगे, जो फैक्टर्स होंगे वो वेरिएबल होंगे। वो फैक्टर्स क्या होंगे? वो वेरिएबल होंगे। पैमाने का प्रतिफल कहते हैं इसे। टोटल वेरिएबल कॉस्ट सिर्फ लॉन्ग रन में ही ऐसा होता है, बस शॉर्ट में नहीं होता। Total cost is equal to, जो कुल लागत है वो किसके बराबर होगी, टोटल कॉस्ट किसके बराबर होगी। तो देखो याद रखो जो टोटल कॉस्ट है उसको निकालने का फॉर्मूले मोस्टली दो तरीके से निकलता है, या तो इस तरीके से निकलेगा एमसी यानी marginal cost one plus marginal cost two plus इस तरीके से चलता रहेगा और मार्जिनल कॉस्ट एन नंबर तक। तो अगर हम सारी मार्जिनल कॉस्ट को जोड़ लेंगे तब भी हम टोटल निकाल सकते हैं, या टोटल कॉस्ट निकालने का तरीका जो है, जो हमारी टोटल फिक्स्ड कॉस्ट है प्लस टोटल वेरिएबल कॉस्ट है, अगर आप इनको ऐड कर लेंगे तो भी हम अपने टोटल अमाउंट तक पहुँच जाएँगे कुल लागत पर, यानी टीवीसी और टीएफसी दोनों को अगर जोड़ दिया जाए, टीवीसी है टोटल वेरिएबल कॉस्ट और टीएफसी है टोटल फिक्स्ड कॉस्ट, इनको जोड़ दिया जाए।
Long run average cost curve is saucer shaped due to, ऐसा क्यों होता है? यानी इसका मतलब क्या है, पहले बात समझना, इसको इस तरह से देखो हम बनाते हैं, इसे तश्तरी के आकार का कहते हैं, long run average cost curve होता है। और मैंने आपको समझाया और बताया है कि जब लॉन्ग रन बनता है तब हम ये देखते हैं कि ये जो शॉर्ट रन के मार्जिनल कॉस्ट हैं ये उनके मिनिमम से बनता है, ये उसके मिनिमम से बनता है। यानी अगर हम इंडिविजुअली देखें short run average cost curve होते हैं उसके मिनिमम पॉइंट को मिलाए जाए, ये सारे के सारे मिनिमम पॉइंट मिलाए जाएँ तो आप कहोगे सर ये बनता है long run average cost curve. इसके बाद क्या होगा? Thank you भाई, चलिए जल्दी से बताएँ मुझे। तो आप कहेंगे सर इसका मतलब ये हुआ कि कुछ चीजें ऐसी आती हैं जो कॉस्ट को रिड्यूस करती हैं और कुछ चीजें ऐसी आती हैं जो कॉस्ट को फिर इंक्रीज करती हैं। एक्चुअल में इसे कहते हैं economies and diseconomies of scale. पैमाने की अर्थ की जो अर्थव्यवस्थाएँ हैं, इकोनॉमीज हैं, ये हिंदी टर्म सही नहीं लिखा इन्होंने, तो यहाँ पर इसको रिटर्न टू यानी इकोनॉमीज और डिस इकोनॉमीज ऑफ स्केल कहते हैं। जो इकोनॉमीज स्केल होती हैं ये हमेशा पॉजिटिव रहती हैं, यानी पॉजिटिव होगी तो कॉस्ट कम करती हैं, और बाद में जो डिस इकोनॉमीज हैं वो नेगेटिव होती हैं और वो कॉस्ट को फिर से इंक्रीज कर देती हैं। ये इकोनॉमीज ऑफ डिस इकोनॉमीज वाला कंसेप्ट अलग से भी हम डिस्कस करेंगे इसी चैनल पर, मैं आपके लिए क्लास लेकर आऊँगा। अच्छा, बहुत सारे अर्थशास्त्री ऐसे भी हैं सर जिन्होंने ये कहा है कि औसत कुल लागत वक्र का जो आकार है ना वो एल शेप्ड में होता है, इसको एल आकार का होने का कारण दिया है। वैसे सामान्य तौर पर हमने ये पढ़ा और हम जानते हैं भाई ये यू आकार का होता है, लेकिन कुछ अर्थशास्त्री ये मानते हैं कि औसत लागत वक्र जो है ना वो एल आकार का भी हो सकता है, वो एल आकार का भी हो सकता है। चलिए उससे हमें कोई समस्या नहीं है कि सर इसे एल आकार का कहा जाएगा या किस और आकार का कहेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट है कि अगर ऐसा हो रहा है तो एक्चुअल में इसका मतलब क्या है, इसको ये बोला जाता है कि जब ये एल आकार का बनता है, यू आकार में तो हमने कहा डिक्रीज करके इंक्रीज करता है, एल आकार का मतलब है कि ये सिर्फ डिक्रीज करता है और इसके लिए एक रीजन दिया जाता है रिजर्व एंड लर्निंग कैपेसिटी, यानी रिजर्व कैपेसिटी जो कंपनीज जो संस्थाएँ अपने पास रिजर्व करके रखती हैं वो रिजर्व करने के कारण से ये कॉस्ट जो है वो कम हो जाती है। दोनों बेहतर इसके ऑप्शन हैं, इसमें आप कहेंगे रिजर्व और लर्निंग बाय डूइंग, यानी कि काम करते करते सीखने की क्षमता और साथ में लर्निंग करने की क्षमता है, ये दोनों को करने को बेहतर माना गया है, रिजर्व और लर्निंग कैपेसिटी एल आकार का। निशुल्क प्रवेश और निकास, क्रेताओं और विक्रेताओं की बड़ी संख्या और समरूप उत्पाद, ये कौन से बाजार की विशेषता हो सकती है जहाँ पर एंट्री और एग्जिट में कोई प्रॉब्लम ना हो, large number of buyer seller हो, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है सर, वो है समरूप उत्पाद, यानी एक जैसी समरूप वस्तुएँ। तो हम जानते हैं ऐसे बाजार को हम परफेक्ट कंपटीशन कहते हैं, संपूर्ण या पूर्ण प्रतियोगिता कहते हैं, जहाँ पर सभी प्रोडक्ट बिल्कुल एक जैसे ही बेचे जाते हैं।
इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ट्रू नहीं है ये बताना है। कौन सी स्टेटमेंट है जो ट्रू नहीं है? टीआर का फॉर्मूला होता है प्राइस इंटू क्वांटिटी, यानी जो टीआर है वो पी इंटू क्यू होता है, प्राइस इंटू क्वांटिटी होता है, तो टोटल रेवेन्यू निकल जाता है। ये बात तो बिल्कुल सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। हम एआर की बात करें तो ये वाला भी सही निकलता है, अगर टीआर को क्वांटिटी से डिवाइड कर दे तो सही है। और अगर हम डी का मतलब डेरिवेटिव है, डी का मतलब यहाँ डेरिवेटिव है, अगर मैं एमआर निकालना चाहता हूं तो मुझे डेरिवेटिव करना होता है टीआर का, यानी ये यहां पर जो डी है, डेल्टा है, वो डेरिवेटिव को हम ऐसे भी बना सकते हैं, वैसे इस तरह से भी बनाते हैं, तो आप कहेंगे ये T R divided by delta मतलब ये डेरिवेटिव कहिए, डी बनाइए इससे, तो ये डेरिवेटिव है, टोटल रेवेन्यू का डेरिवेटिव करने पर डी फॉर डेरिवेटिव है, ये भी ठीक है। यानी इसका मतलब सर जो गलत वो पूछा है कि कौन सा गलत है कौन सा ट्रू नहीं है, कभी भी ऐसा नहीं जो ट्रू ना हो, सारे के सारे ट्रू हैं इसके अंदर, इसे डेरिवेटिव करना कहते हैं। The demand curve a monopolist face is, अगर कोई डिमांड कर्व बनाया जाता है मोनोपोलिस्ट में, एकाधिकारवादी में, मोनोपोली में या मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में, तो याद रखना ये दोनों, देखो ध्यान से समझना, ये है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन, जो सवाल में पूछा गया उसके बारे में बताऊंगा, लेकिन इसे कहते हैं मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन और इसे कहते हैं मोनोपोली। ये दोनों में आप देखोगे सर, ये कर्व जो बनेगा वो दोनों का एक सही बनेगा, नीचे की ओर होगा। हाँ, दोनों में एक फर्क है कि जो मोनोपोली होगी इसकी जो इलास्टिसिटी है मोनोपोली की वो एक से कम होगी, और जो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन की इलास्टिसिटी है वो एक से ज्यादा होगी। भाई सीखने को भी मिलेगा, क्योंकि सवाल को बदलता कैसे है। आपका एचटेट का एग्जाम आने वाला हरियाणा वालों का, या एमपी वर्ग वन का एग्जाम आएगा, या फिर मान लीजिए यूपी का आएगा, बिहार का टीआरई फोर एग्जाम आएगा, तो आप देखोगे सवाल को इसी प्रकार से घुमाया जाता है, सब वही सवाल रहते हैं, सवाल में थोड़ा सा बदलाव कर दें, इसी को मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन भी कह के पूछ ले, तब भी जवाब रहेगा नीचे की ओर झुकी हुई रेखा बनेंगे तो दोनों ही केस में डाउनवर्ड। लेकिन ये याद रखना टीआरई बैच फोर अवेलेबल है, बिल्कुल आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन पर, Careerwill ऐप पर टीचिंग कैटेगरी में जाकर, उसमें आपको वीओडी कंटेंट क्लासें भी मिलेंगी, लाइव प्रैक्टिस क्लासें भी मिलेंगी, एनसीईआरटी भी मिलेगी, चार महीने का लगभग सिलेबस आपको मिल जाएगा। चलिए बताइए मुझे इसमें से कौन सी स्टेटमेंट है जो सही नजर आती है, कौन सी स्टेटमेंट जिसे सही कहा गया। और याद रखना आंसर की के अकॉर्डिंग मत चलना, तमाम गलतियां आंसर की में की हुई हैं, अपने अकॉर्डिंग चलिएगा इस सवाल में।
तो आपने कहा कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट हो सकती है, तो देखो जो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है वहां पर जो प्रोडक्ट होते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, इस बात में हमें कोई शक नहीं है, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। यहां तक there are two seller in the duopoly, अगर ड्यूओपोली बनाया जाएगा तो उसमें टू सेलर होंगे, ये बात में भी समस्या नहीं है। और एक monopoly does not have a supply curve, monopoly में सप्लाई कर्व नहीं बनता, ये बात भी सही है। अब सवाल में पूछा क्या क्या सही है, तो जवाब है ऑल ऑफ these, ये सारी स्टेटमेंट करेक्ट हैं। मोनोपोली में सप्लाई कर्व नहीं होता, ड्यूओपोली के अंदर दो ही सेलर की बात की गई और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है, ये जरूरी है क्योंकि परफेक्ट कंपटीशन में प्रोडक्ट समरूप होते हैं। इन्हें ओलिगोपोलिस्टिक मार्केट there is क्या होगा आप बताना है। अगर कोई भी मार्केट जिसे ओलिगोपोली यानी अल्पाधिकार कहते हैं, जहां पर कुछ विक्रेता होते हैं, फ्यू होते हैं, मोर देन टू होते हैं, लिमिटेड होते हैं, विक्रेताओं की बड़ी संख्या, तो ये बात तो गलत हो गई सर। अल्पाधिकार में तो कुछ होते हैं और केवल एक भी नहीं हो सकता क्योंकि वो तो मोनोपोली में होगा। कुछ विक्रेता होंगे, कोई विक्रेता नहीं होगा, केवल खरीदार, ये हो ही नहीं सकता। बाजार में विक्रेता और खरीदार दोनों का होना जरूरी है। हाँ, ये कहेंगे कि सर कुछ विक्रेता होंगे, कुछ विक्रेता होंगे, कोई विक्रेता नहीं होगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसे हमने ओलिगोपोली मार्केट कहा है, यानी कुछ विक्रेताओं का बाजार। Under Cournot models of duopoly each producer are, ये कॉर्नोट्स के द्वारा दिया गया एक मॉडल है, इसको थोड़ा याद भी रखिएगा, कई बार चीजों को थोड़ा सा याद भी करना पड़ता है। और इस मॉडल में ये कहा गया कि सारी जो फर्म्स होती है वो एक दूसरे से स्वतंत्र भी होती है, लेकिन एक दूसरे के साथ रिलेट भी करते हैं, यानी दोनों तरीके के कॉम्बिनेशन बताए गए। और इन्होंने ये बताया है कि अपने ड्यूओपोली के अगर बाजार में दो कंपनीज हैं और आपस में उनका कंपटीशन है, हर एक कंपनी जो है अपने कुल बाजार मांग का, कुल बाजार मांग का एक तिहाई है। इसके लिए एक बहुत लंबा सा मॉडल है। वैसे आप जानते हैं कि हमारा ये जो चैनल है Careerwill टीजीटी पीजीटी के नाम से, इस चैनल पर मैं बहुत सारी छोटी-छोटी वीडियोस लेकर आता हूं। जैसे आप देखें, आपको ऑकुन का नियम नहीं पता है तो आप उसकी एक छोटी सी वीडियो पांच मिनट की इस चैनल पर देख सकते हैं। अगर आपको बेवरेज कर्व के बारे में नहीं पता है, लाफर कर्व के बारे में, Lorenz curve, Gini coefficient, Engel's law के बारे में नहीं पता, सारी वीडियोस इस चैनल पर आपको मिल जाएंगी। और साथ ही अगर आपको मान लीजिए किसी बाजार के बारे में पढ़ना है, लाइक आप परफेक्ट कंपटीशन पढ़ना चाहते हैं, मोनोपोली, मोनोपोलिस्टिक, हर एक इंडिविजुअली मार्केट की अलग-अलग क्लास बनाकर इस चैनल पर आपको दी गई है ताकि आप हर एक चीज को बहुत अच्छे से पढ़ सकें। तो कॉर्नोट मॉडल जो होता है वो हमेशा एक तिहाई के बारे में बात करता है।
आपको बताना है in classical view rent arise due to. Classical का मतलब होता है जो हमारी एडम सॉरी हमारे जो डेविड रिकार्डो हैं, रिकार्डो की जो रेंट की थ्योरी है वो क्लासिकल थ्योरी में आती है। और रिकार्डो की रेंट थ्योरी क्या कहती है बताया मुझे। तो रिकार्डो जो है हमारे, उनकी रेंट थ्योरी क्या कहती है कि जो जमीन है वो स्केयर है, क्योंकि उसमें बताया है कि उसकी मांग की लोच हमेशा परफेक्टली इनइलास्टिक रहती है, जीरो रहती है, भूमि की मात्रा जो है वो <clears throat> square है, वो जितनी भी है वो कम है अपने आप में, क्योंकि आप जानते हैं इसको आप अनंत नहीं कह सकते, लिमिटेड कह सकते हो, स्केयर कह सकते हो। और differences in the quality of land, यानी जो प्रोडक्ट की जो उसकी उपजाऊ क्षमता है, जो फर्टिलिटी है, उसमें चेंजेस होते हैं, उसमें डिफरेंस होते हैं, और इसी वजह से उसका रेंट और इसी वजह से उसका रेंट आता है। तो ये क्वालिटी है वो डिफरेंस होती है, बात ठीक है, और ये भी ठीक है। अगर ये दोनों ठीक है तो जवाब आपका होना चाहिए लैंड की स्केरसिटी और उसकी क्वालिटी डिफरेंस की वजह से ही उसका जो अमाउंट है, जो रेंट है वो अराइज होता है। दोनों बातें सही है इस केस में, कोई इशू नहीं है भाई इस बारे में। Method of collective bargaining refers to, collective bargaining जब हम टर्म यूज करते हैं तो कलेक्टिव बार्गेनिंग टर्म्स किसके बीच में होता है? मान लीजिए दो टर्म्स हैं, दो व्यक्ति है, उनके बीच में बातचीत हो रही है बेसिकली, तो यहाँ पर जो बातचीत होगी वो किसके बीच में होगी? देखो एक एम्प्लॉयर्स की यूनियन होती है और एक लेबर्स की यूनियन है। बहुत सारे नए सवाल सीखने को भी मिलते हैं, जैसे ये सवाल किसी चैप्टर का पार्ट नहीं है लेकिन ये सवाल पूछा गया तो जवाब आपका होना चाहिए जो कर्मचारी होते हैं, जो हमारी लेबर्स है, जो हमारे एम्प्लॉयर्स हैं, उनका जो रिप्रेजेंटेटिव होता है और जो हमारे ट्रेड यूनियंस हैं उनके जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जब इनके बीच में डील्स होती है, इनके बीच में नेगोशिएशंस, इनके बीच में बातचीत सौदेबाजी होती है, तो उसी को कलेक्टिव बार्गेनिंग का नाम दिया गया। ये कोई बात ऐसी है जो आपको सीखनी भी पड़ सकती है और आप ट्राई करेंगे कि सर नियोक्ता और एम्प्लॉयर का कस्टमर से कोई लेना देना नहीं होता, एम्प्लॉयर का एम्प्लॉय से हो सकता है, एम्प्लॉय रिप्रेजेंटेटिव का ट्रेड यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव से हो सकता है, लेकिन यूनियन का ग्राहक से, भाई ग्राहक का तो विक्रेता से होगा, ग्राहक का जो होगा वो शॉपकीपर से होगा, दुकानदार से होगा, लेकिन एम्प्लॉयर से उसका कोई कनेक्शन नहीं बनता, सी होगा। किसने कहा था कि मुनाफा जो profit are a dynamic surplus? Dynamic surplus की थ्योरी मैंने आपको बताई हुई है, अगर आप मेरे साथ आप क्लास कर रहे हैं, क्लास कर चुके हैं तो आप देखेंगे भाई उसमें जो डायनामिक सरप्लस की बात कही गई है वो किसने की है? जे बी क्लार्क ने कहा था कि प्रॉफिट एक डायनामिक सरप्लस है।
क्योंकि आप जानते हैं कि इनमें से अगर मैं कहूं जो शुम्पीटर ने इनो इनोवेशन के बारे में बात की है और जो नाइट है वह एफ एच नाइट को ना इस तरह से लिखा जाएगा, देखो ये यहां के लगाकर लिखा जाएगा, के एन आई के नाम से, ये नाम है क्योंकि एक्चुअल में एक, और ये कहते हैं कि जो हमारा अनसर्टेनिटी की वजह से होगा। लाभ को अनिश्चितता का रिवॉर्ड कहा है, अनसर्टेनिटी को बियरिंग करने का रिवॉर्ड कहा है। आपको याद आ रहा होगा सर, ये अभी अभी आपने बताया इसके अंदर कि जो नाइट है के एच के एन आई जी एच टी ना पूरा लिखा जाएगा, एफ एच नाइट क्या कहते हैं सर, लाभ जो है वो रिवॉर्ड है अनसर्टेनिटी का, यानी कि अनिश्चितता का। लाभ का नव परिवर्तन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? देखो एक ही पेपर के अंदर सारे क्वेश्चन पूछेगा। अगर आपने किसी ने पहला ऑप्शन वाला, इससे पहला वाला सवाल आपने देखा, चार नाम थे, मैंने आपको चारों नाम लगभग बता दिए और उसमें आपने देखा कि सर फिर अगली बार भी वही सवाल है और अगली बार भी वही सवाल है। और यहां पर हम याद कर चुके हैं कि सर जे शुम्पीटर, जे शुम्पीटर ने इनोवेशन वाली थ्योरी दी है। इन्होंने कहा प्रॉफिट जो है वो थ्योरी ऑफ इनोवेशन की वजह से होगा। निम्नलिखित में किसने जोखिम को बीमा योग्य और गैर बीमा योग्य जोखिमों में विभाजित किया हुआ है? यानी इनमें से किसने कहा है कि कोई एक इंश्योरेबल और नॉन इंश्योरेबल होंगे, और जो नॉन इंश्योरेबल होंगे, जो गैर बीमा योग्य होंगे, उन्हीं का होता है प्रॉफिट, उन्हीं को कहते हैं लाभ की अनिश्चितता। सर यानी याद रखना इंश्योरेबल वालों का नहीं होगा। और यह बात भी एफ एच नाइट के द्वारा की गई है, इन्होंने ही अनिश्चितता का सिद्धांत दिया। कौन सा क्षेत्र परिवारों की आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए वस्तु और सेवाओं का उत्पादन करता है? वो क्षेत्र जो परिवार के लिए सामानों का उत्पादन करता है बेसिकली, वो क्षेत्र इनमें से कौन सा कहलाएगा? कौन सा क्षेत्र होगा जो इनमें से कहलाएगा जो परिवारों की आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए कार्य करता है? तो आप कहेंगे सर देखो दो क्षेत्र होते हैं हमेशा टू सेक्टर मॉडल में, एक जो फैक्टर प्रोवाइड करता है और दूसरा जो उत्पादन करता है। पहले वाले को जो परिवार वाले क्षेत्र है, फैक्टर्स देते हैं, जमीन देते हैं, पैसा देते हैं, लेबर के रूप में काम करते हैं और बदले में पैसा रिसीव करते हैं। तो आप याद रखो जो उत्पादन क्षेत्र होता है उसका काम है वस्तु और सेवाओं का उत्पादन करना, और घरेलू क्षेत्र का काम है वस्तु और सेवाओं के उत्पादन के जो कारक हैं उनको उपलब्ध कराना, क्योंकि हम कुछ प्रोवाइड करते हैं तो बदले में उससे पैसा मिलता है। जो प्रोडक्शन सेक्टर, प्रोड्यूसिंग सेक्टर होगा उसका काम उत्पादन करने का होगा। Supply creates its own demand is attributed to, ये जो शब्द दिया गया, ये जो टर्म दी गई है किसके द्वारा दी गई कि मांग अपनी, आपूर्ति अपनी मांग स्वयं निर्मित करती है, स्वयं उत्पन्न करती है। यानी कि अगर आप प्रोडक्शन करेंगे, बी क्यों नहीं होगा भाई इस केस में, क्योंकि जो घरेलू क्षेत्र है वो वस्तु और सेवाओं का उत्पादन नहीं करता है। घरेलू क्षेत्र की वस्तु और आवश्यकताओं की आ, मांग करता है वो उसको इस्तेमाल करता है। जैसे मैं चाहता हूं कि मेरे पास एक मोबाइल फोन हो, मैं घरेलू क्षेत्र में आता हूं और मोबाइल कंपनी मेरी डिमांड के लिए मोबाइल बनाती है, तो प्रोड्यूसिंग सेक्टर में होगी, फर्म कहलाएगी, कंपनी कहलाएगी। तो आपने कहा ये जो कथन दिया गया जेबी से के द्वारा दिया गया है। जेबी से एक व्यक्ति का नाम है, फ्रांस से आते हैं, जॉन बैप्टिस्ट से, और इन्होंने कहा था सप्लाई अपनी डिमांड खुद करती है। केनेजियन गुणक मॉडल के अनुसार यदि एमपीसी का मान इतना है तो हमारा आउटपुट मल्टीप्लायर यानी कि जो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर कहलाता है, हमारा के कहलाता है, उसकी वैल्यू कितनी होगी? देखो one upon one minus MPC, ये हमारा फॉर्मूला होता है, या इसी को वन अपॉन एमपीएस भी कह सकते हो। यहां पर एमपीसी का मतलब होता है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, या एमपीएस का मतलब है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेविंग। ये देखो दोनों टर्म्स दी गई। अब इस फॉर्मूले को आप रखेंगे जब तो क्वेश्चन कितना आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए। तो मुझे लगता है भाई ये चीजें बेहद आसान होंगी। तब आपने कहा जी हमें कुछ भी एक दिया गया होगा तो हम उसका इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर निकालेंगे, यानी one upon one minus zero point eight हो जाएगा, वन अपॉन जीरो पॉइंट टू बनेगा और इसकी वैल्यू पांच के बराबर आएगी। ये वैल्यू जो होगी वो पांच के बराबर होगी। भाई मुझे एक बार ये बताएं पहले कि अगर मैं आपको ये सब कुछ करा रहा हूं तो बेहतर है आप लोगों के लिए या नहीं है, क्योंकि आपका होना बेहद जरूरी है। आपको समझ में आ रही है चीजें या नहीं, आप लेवल के साथ जस्टिफाई कर रहे हो और आपने जो टॉपिक अगर पढ़ा हुआ है कम से कम उसके क्वेश्चन में कोई गलती नहीं कर रहे हैं ना आप लोग, क्योंकि जो नहीं पढ़ा हुआ अगर उसमें गलती होती कोई दिक्कत नहीं है, अगर पढ़ने के बाद भी गलती हो रही है तो फिर समस्याएं ज्यादा होंगी। मुझे हर एक स्टूडेंट जो इस समय लाइव है सभी लोगों का मुझे कमेंट चाहिए, बात समझ में आ रही है भाई आपको मेरी? तो यह है केनेजियन मॉडल के बारे में बात की गई है। अब एक सवाल थोड़ा सा जो लेंथ में काफी लंबा है, लेकिन जो अगर आप करना चाहेंगे तो बेहद आसानी से हो जाएगा। और सवाल पूछा है a decrease in marginal propensity to consume, अगर मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम जो है वो डिक्रीज करती है तो इससे क्या इंपैक्ट होगा, ये समझने के लिए याद रखना मल्टीप्लायर नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं, भास्कर तो पढ़ा देंगे। वैसे ये एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई का विषय में आता है, एमपीसी एमपीएस निकाला जाता है और उसी में ये इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर आता है। अब मेरी बात समझिएगा, कुछ क्वेश्चन में कंफ्यूज हो रहे हैं, कोई बात नहीं, कंफ्यूज इसलिए हो रहे हैं कि अगर आप बात करने के बाद, मेरे आंसर के बाद अगर आप बात समझ पा रहे हो, इसका मतलब अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, इसका अर्थ ये बना। देखो हमारे पास एक एग्रीगेट सप्लाई होता है और एक हमारे पास एग्रीगेट डिमांड होता है। जो एग्रीगेट सप्लाई और एग्रीगेट डिमांड है, जहां पर ये इक्विलिब्रियम बनता है उस पॉइंट को, उस पॉइंट को हम कहते हैं वो हमारा आय का स्तर होता है हमारा, वो हमारी जीडीपी का स्तर होता है। अब बेसिक तौर पर जो सवाल है वो ये कह रहा है कि अगर एमपीसी यानी कि जो इंसान की खर्च करने की क्षमता है वो अगर कम हो जाती है, इंसान खर्च करना कम करता है, जैसे जैसे उसकी इनकम बढ़ती है खर्च, यानी इस सवाल में वो ये कह रहा है एडी में कमी करता है, क्योंकि इंसान खर्च कम करेगा तो इसका अर्थ ये बनेगा कि वो डिमांड कम करेगा। अगर किसी को ये बात समझ में आ गई कि इस सवाल में वो डिमांड को कम करने के विषय में बात कर रहा है, तो आप कहेंगे सर हम अगर डिमांड कम कर देंगे, मान लीजिए इस तरह की नई डिमांड की लाइन बना देंगे, नई वाली डिमांड लाइन ऐसे बना देंगे, तो अब हमारा संतुलन यहाँ आ जाएगा, यानी हमारा संतुलन पीछे चला जाएगा, यानी इससे हमारी डिमांड तो कम होगी ही होगी, लेकिन साथ में हमारी जो इक्विलिब्रियम लेवल है, जो हमारी इनकम या आउटपुट का जो इक्विलिब्रियम लेवल है, वो भी हमारा पीछे की ओर चला जाएगा। ये दोनों बातें उस केस में करेक्ट नजर आएंगी हमें जब हम सी ऑप्शन करेंगे कि कुल मांग में भी कमी होगी, एडी कम हो रहा है, पीछे की तरफ जाएगा, और साथ में जो इक्विलिब्रियम लेवल है हमारा वो भी कम हो जाएगा। नए पॉइंट जो है आप देखिए वो आय का स्तर पीछे की ओर नजर आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई के अंदर इसको याद रखना है। The simple multiplier is calculated by, देखो ये वही सवाल है, लेकिन आप देखो एक ही सवाल से आपको दो दो मार्क्स मिल सकते हैं। आपने कहा जी अभी तो बताया आपने कि one upon one minus MPC करके निकाला जाए या फिर वन अपॉन एमपीएस करके निकाला जाए, तो आपने कहा ये वाला स्टेटमेंट तो गलत है और ये वाली स्टेटमेंट भी गलत, ये भी गलत है। ये स्टेटमेंट होती है जो मल्टीप्लायर निकालती है, one upon one minus MPC होता है या वन अपॉन एमपीएस करने पर निकलता है। An inward shift in the marginal efficiency of capital. देखो मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल क्या होती है सर? जो मार्जिनल एफिशिएंसी है कैपिटल की, पूंजी की, यानी पूंजी हमें बदले में कितना रिटर्न दे रही है, यानी जब हम कोई भी पूंजी लगाते हैं तो बदले में हमें इंटरेस्ट मिलता है, बदले में जो रिटर्न मिलता है। अब ये कह रहा है कि उसके अंदर इनवर्ड शिफ्ट हो रहा है। इनवर्ड का मतलब होता है डिक्रीज करने से, क्योंकि अगर कोई भी चीज अंदर की ओर आ रही है यानी कम हो रही है तो हमारी तरफ आएगी और एक्सपेंड कर रही है, बढ़ रही है तो वो बाहर की तरफ जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मार्जिनल कैपिटल की जो एफिशिएंसी है वो कम हो रही है, हमें जो रिटर्न वगैरह मिल रहा है वो कम मिलेगा, तो ऑब्वियस है कि जब रिटर्न कम मिलेगा तो रिटर्न कम होने की स्थिति में आप कहेंगे फिर हम जो प्रोवाइड कर रहे हैं, जो हम डिमांड वगैरह कर रहे हैं सर, वो भी कम हो जाएगी। जब एक इंसान को कम रिटर्न मिलेगा तो आगे खर्चे भी उसके कम हो जाएंगे, क्योंकि उसके प्रॉफिट कम हो जाएगा, और इस प्रॉफिट के कम होने पर, उसकी आय कम होने पर खपत में वृद्धि तो नहीं हो सकती, वो सप्लाई में वृद्धि से उसका कोई मतलब नहीं है। जब पैसा ही कम आएगा तो आर्थिक वृद्धि तेज नहीं होगी, क्योंकि देखो अगर आप ध्यान से देखो ये भी वृद्धि, ये भी वृद्धि, ये भी वृद्धि की बात है, ये तीनों वृद्धि दिखा रहा है, लेकिन सर यहां पर समग्र मांग की बात की गई है, सिर्फ एक ऐसा ऑप्शन जो कमी को दर्शा रहा है। तो याद रखा टीआरई फोर क्लास शुरू कीजिए भाई, क्लास शुरू हो चुकी है चंदन, आप जानते हैं ना भाई बैच शुरू हो चुका है भाई, और जैसी नोटिफिकेशन आएगा क्लासें भी शुरू हो जाएंगी।
मॉनेटरी बेस किसे कहते हैं? मॉनेटरी बेस का क्या अर्थ होता है? ये क्वेश्चन सारे आपको ध्यान में रखने हैं कि क्या क्या सवाल पूछे जा रहे हैं एग्जाम के अंदर। देखो मॉनेटरी बेस कहते हैं जिसे आधार कहते हैं, मौद्रिक आधार कहते हैं सर। ये मॉनेटरी बेस का मतलब होता है जब आप मनी सप्लाई में एम जीरो पढ़ते हैं, एम जीरो लेवल जो होता है, लेवल ऑफ मनी सप्लाई, जो मनी की सप्लाई है उसका जो एम जीरो होता है, यानी जिसे हाई पावर्ड मनी भी कहते हैं, मॉनेटरी बेस भी कहते हैं। देखो जितना पैसा करेंसी के रूप में सर्कुलेट हो रहा है या जो पैसा हमारा आरबीआई के पास रिजर्व है, याद रखना, उसकी बात हम यहां कर रहे हैं सर। तो इसका अर्थ ये बनेगा जो पैसा हमारे पास करेंसी के रूप में सर्कुलेट कर रहा है और जो पैसा आरबीआई के पास, हमारे सेंट्रल बैंक के पास रिजर्व में रखा है, जो आरबीआई के पास बैंक्स डिपॉजिट है या आरबीआई के पास अदर डिपॉजिट्स है सर, उसी को हम एम जीरो कहते हैं, मॉनेटरी बेस कहते हैं। ये एक सवाल दिया गया है, इस सवाल में थोड़ा सा कंफ्यूजन है क्योंकि सवाल को थोड़ा सा अधूरा सा लग रहा है ये सवाल, और इसमें आंसर जो दिया गया वो वैसे पी यानी कि डी ऑप्शन दिया गया, लेकिन मैं इस सवाल को यहां से हटा रहा हूं क्योंकि अभी इसमें जो न्यूट्रलिटी का प्रिंसिपल है हम उसके बारे में अलग से बात करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यदि मुद्रा की आपूर्ति बदल जाएगी तो इनमें से कौन सा चर प्रभावित होगा? यानी मार्केट में मनी की सप्लाई अगर चेंज होती है तो इनमें से किस चीज पर उसका इंपैक्ट पड़ सकता है, किस चीज पर उसका प्रभाव पड़ सकता है, मुद्रा की आपूर्ति का किसके बारे में लेना देना होगा। M zero, M one, M two, M three और एम फोर, ये चार होते हैं बेसिकली। ये चार फॉर्मूले हमारे पास हैं। इसके लिए मैं एक सिंगल वीडियो आपके लिए बना दूंगा। होपफुली आज या कल में आपको एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें मनी सप्लाई के चारों लेवल को हम किस तरह कैलकुलेट करते हैं, उसके फॉर्मूले क्या रहते हैं और इसमें से किसको किस नाम से जानते हैं। जैसे एम वन को नैरो मनी सप्लाई कहते हैं, एम थ्री को ब्रॉड मनी सप्लाई कहते हैं, एग्रीगेट मॉनेटरी रिसोर्स कहते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आप जानते हैं कि सर अगर मनी की सप्लाई बढ़ी तो प्राइस बढ़ेगा, मनी सप्लाई बढ़ी तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, तो इन्फ्लेशन का बढ़ना ही हमारे लिए क्या कहलाता है, मनी सप्लाई कहलाता है। अकॉर्डिंग टू जो द्विविभाजन, जो डिकोटॉमी प्रिंसिपल है, क्या कहता है। अब देखो यहां पर आपको याद रखना है, सबसे पहले इस सवाल को थोड़ा सा टेक्निकल है, थोड़ा सा नया है ये सवाल अपने आप में, और जब नई चीज आती है तो अच्छी बात भी होती है, नई चीज आती है तो बहुत अच्छी बात होती है। देखो यहां जो रियल और नॉमिनल है, पहले आपको यह पता हो रियल और नॉमिनल।
अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो एक सर्कुलर फ्लो पढ़ते हैं हम क्लास में, सर्कुलर फ्लो पढ़ते हैं सर। रियल का मतलब होता है जो गुड्स और सर्विस से रिलेट करता है, जो हमारे पास गुड्स और सर्विस से रिलेट करता है, गुड्स और सर्विसेज के बारे में बात करता है, फैक्टर्स के बारे में, उसको हम रियल कहते हैं। और जो बात मनी की करता है, मॉनेटरी की करता है, मनी और मनी सप्लाई की करता है, उसे नॉमिनल कहते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं कहूँ रोजगार का बढ़ जाना, ये एक रियल फैक्टर कहलाता है हमारा। जैसे मैं कहूँ उत्पादन का बढ़ जाना, कोई भी गुड्स या सर्विस का प्रोडक्शन बढ़ जाना है सर, चार पांच वाले क्वेश्चन कैसे आते हैं, चार पांच ऑप्शन में ये ही करवा देंगे मेरे भाई। चार क्वेश्चन में अगर एस्टेट दे रहे हो बिहार का तो चार में आते हैं, बिहार का टीआरई एग्जाम दे रहे हो तो पांच ऑप्शन आते हैं, एचटेट में पांच आते हैं, लेकिन पांचवा ऑप्शन उसमें नॉन अटेम्प्टेड रहता है कि अगर आप क्वेश्चन नहीं करना चाहते तो उसके लिए रहता है। तो याद रखना जो नॉमिनल और रियल है, याद रखो ये दोनों एक दूसरे को इफेक्ट करते हैं, लेकिन ये इफेक्ट जो करते हैं वो शॉर्ट रन में करते हैं, लॉन्ग रन में नहीं करते, यानी ज्यादा लंबे समय तक उसका इंपैक्ट जो है वो नहीं रहता है। रियल को लॉन्ग रन में जो नॉमिनल वेरिएबल्स हैं, जो मनी की सप्लाई वगैरह हैं, ये रियल फ्लो को लॉन्ग रन में इफेक्ट नहीं करते हैं, याद रखना, सिर्फ शॉर्ट रन में करते हैं, कम समय में करते हैं। अमूमन जितनी भी चीजें होती है ना वो शॉर्ट रन में अफेक्ट करती हैं, लॉन्ग रन में अफेक्ट नहीं करती है, ज्यादा समय के बाद उनका प्रभाव खत्म हो जाता है। Precautionary demand for money is, अगर कोई भी प्रिकॉशनरी डिमांड है, देखो यहां पर आप जानते हैं मनी के तीन लेवल होते हैं सर। एक मनी जो ट्रांजैक्शन के मोटिव के लिए ली जाती है, जो हम इस उद्देश्य के लिए लेते हैं बेसिकली कि ट्रांजैक्शन करनी है, अपनी नीड पूरी करनी है, उसे ट्रांजैक्शन मोटिव कहा जाता है। जो पैसा हम संभाल कर रखते हैं उसे प्रिकॉशनरी मोटिव कहते हैं, जो हम रिजर्व करके रखते हैं उसे सचेतता यानी प्रिकॉशनरी मोटिव कहते हैं। और एक हमारे पास स्पेक्यूलेटिव मोटिव रहता है, जिसका मतलब ये होता है कि हम पैसे को यहां पर यूज कर रहे होते हैं स्पेक्यूलेटिव मोटिव के रूप में। अब सवाल में क्योंकि प्रिकॉशनरी वाला पूछा गया है तो इसका मतलब एक निष्क्रिय शेष रहता है या सक्रिय शेष रहता है। जो मुद्रा की एहतियाती मांग होती है, यानी कि जो प्रिकॉशनरी रहता है, ये आय के साथ विपरीत तो नहीं होगा भाई, आय के साथ तो धनात्मक होगा, आय बढ़ेगा तो ये बढ़ेगा। और आप याद रखो ये ब्याज के दर से भी संबंध नहीं होता, क्योंकि ब्याज के दर से सिर्फ स्पेक्यूलेटिव वाला होता है, ब्याज के साथ जो होता है वो ओनली स्पेक्यूलेटिव वाला होगा, इसके अलावा और कोई सा नहीं होगा। तो यहां पर जो याद रखना है, इंटरेस्ट रेट के साथ रिलेट नहीं करता, आय के साथ नहीं, लेकिन ये एक्टिव बैलेंस कहलाएगा या आइडियल बैलेंस कहलाएगा। मैं बता दूं जो आपका ट्रांजैक्शन वाला और जो प्रिकॉशनरी वाले हैं वो एक्टिव बैलेंस कहलाते हैं, ठीक है। तो ये बात याद रखनी है, एक्टिव बैलेंस कहलाते हैं।
Bank rate in India is decided by, अगर बैंक रेट इंडिया में डिसाइड किया जाता है तो बताइए किसके द्वारा? जो बैंक रेट है इंडिया में वो डिसाइडेड किया जाता है तो किसके द्वारा डिसाइड? देखो बैंक रेट क्या है, जिस रेट पर आरबीआई किसी बैंक को लोन देता है, जो वर्तमान में छह दशमलव सात पांच परसेंट, जिसे डिस्काउंट रेट भी कहते हैं, यानी इसको डिसाइड करने की जिम्मेदारी देश के सेंट्रल बैंक की यानी कि आरबीआई की होती है। अगर सीआरआर बढ़ जाता है, कैश रिजर्व रेशो बढ़ जाता है, तो बताइए क्या होगा? अगर सीआरआर का जो अनुपात है वो इंक्रीज करने लगता है तो इसका अर्थ क्या बनेगा? सीआरआर का जो अनुपात है अगर ये इंक्रीज करता है तो बताइए इसका अर्थ क्या होने वाला है, इसका अर्थ क्या होगा? तो आप कहेंगे सर इसका अर्थ यह होगा कि जो हमारे कमर्शियल बैंक हैं उनके पास उधार देने की बात करें या ना करें, तो आप कहेंगे sir commercial bank will have more money to lend और commercial bank will have less money to lend. जो कमर्शियल बैंक है उनके पास उधार देने के लिए पैसा कम हो जाएगा क्योंकि उनको ज्यादा पैसा किसके पास, आरबीआई के पास सीआरआर के रूप में रखना होगा और उनके पास लोन देने के लिए पैसा कम हो जाएगा। The interest rate which bank get for parking their short term excess liquidity with the RBI is called. अगर बैंक वाले अपना जो थोड़ा पैसा बच गया है वो अपना पैसा आरबीआई के पास जमा कर दें, बैंक अगर आरबीआई के पास अपने पैसे को जमा कर देगा तो उसको जो इंटरेस्ट मिलेगा, जो ब्याज मिलेगा इस पार्किंग को करने पर, उस इंटरेस्ट रेट को क्या कहा जाएगा? तो आप कहोगे जब बैंक आरबीआई के पास जमा करेंगे तो उसी को रिवर्स रेपो कहते हैं सर, और जब आरबीआई वाले बैंक को देते हैं उधार में तो रेपो रेट कहते हैं। भारत में जो सेंट्रल मॉनेटरी अथॉरिटी है वो कौन है? भारत की जो सेंट्रल मॉनेटरी अथॉरिटी है इंडिया में वो कौन होने वाली है आप बताएं मुझे। तो आप कहेंगे सर जो इंडिया के अंदर सेंट्रल मॉनेटरी अथॉरिटी है वो अथॉरिटी हमारी आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। वैसे देश की अथॉरिटी के रूप में प्रेसिडेंट कहलाते हैं, लेकिन जब मॉनेटरी की बात की जाए तो वो आरबीआई हो जाएगा। The monetary policy जो बनाई जाती है भारत में वो किसके आधार पर बनाई जाती है? वो डब्ल्यूपीआई के आधार पर बनाई जाती है, वो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स रूरल के आधार पर, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कंबाइंड के आधार पर, या कंज्यूमर फूड प्राइस के आधार पर। इनमें से किसके आधार पर यह मॉनेटरी पॉलिसी को बनाया जाता है आप बताएं मुझे। तो जब मॉनेटरी पॉलिसी बनाई जाती है हमारे भारत में तो उस मॉनेटरी पॉलिसी को बनाते समय जो आरबीआई टारगेट करता है वो सीपीआई को करता है, और सीपीआई में भी सीपीआई कंबाइंड को करता है, याद रखिएगा, क्योंकि सीपीआई के चार टाइप होते हैं, लेकिन आरबीआई जिसका इस्तेमाल करता है, भारत सरकार जिसका इस्तेमाल करती है, उसे सीपीआई कंबाइंड कहते हैं। ये क्वेश्चन आपको सीखने को भी मिल रहे होंगे बहुत सारे।
अगर एमपी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के विषय में यहां बातें कही गई हैं और सवाल यह कहा गया है कि कि ये जो काम है मुद्रास्फीति लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए नीति दर निर्धारित करना वैधानिक रूप से अनिवार्य है, ये एक स्टैट्यूटरी है, यानी कि आरबीआई एक्ट 1934 में इसके बारे में बात की गई है और किसी संसद या विधानमंडल के सदस्य जो है वो हमारे एमपीसी के सदस्य के रूप में नियुक्त नहीं हो सकते। देखो एमपीसी क्या है सर, ये ये छह सदस्यों की एक समिति है जिसमें तीन सदस्य आरबीआई की तरफ से और तीन भारत सरकार से, और आरबीआई गवर्नर जो होते हैं भारत सरकार आरबीआई की तरफ से वो इसके अध्यक्ष भी होते हैं। यानी जो तीन सदस्य भारत सरकार चुनती है वो कोई मेंबर या मिनिस्टर नहीं होते हैं किसी पार्लियामेंट के, वो तीन स्पेशल नॉलेजेबल पर्सन होते हैं किसी भी इंस्टीट्यूट वगैरह के, यानी कि कोई भी संसद या संसद का जो होगा व्यक्ति ये नहीं होगा। ये बात बिल्कुल सही है कि ये नियुक्त नहीं किए जा सकते, ये बात ठीक है बिल्कुल, और ये बात भी सही है, एक नंबर भी सही है हमारा जो पहला वाला है कि मुद्रास्फीति जो है हमारी उसको वैधानिक है, जरूरी है इस बात को करते रहना, क्योंकि ये सदस्य जो होंगे वो कोई भी एक्सपर्ट लोग होंगे, यानी उसके मेंबर नहीं होने वाले। ये दोनों बातें सही हैं, इसमें कोई समस्या नजर नहीं आती है सर, दोनों करेक्ट स्टेटमेंट है, सीखने को भी बहुत कुछ मिलने वाला है आज। निम्नलिखित में कौन सी एल एल ए एफ यानी कि liquidity adjustment facility L A F कहते हैं, और एल ए एफ का मतलब जिसके तहत आरबीआई ने रेपो और रिवर्स रेपो की शुरुआत की। ये जो एल ए एफ की सुविधा होती है याद रखना, तरलता समायोजन सुविधा, इसी को हम रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। अब ये जो रेपो रेट है और रिवर्स रेपो रेट है याद रखो, चाहे सरकारी हो, प्राइवेट हो, विदेशी हो, ग्रामीण हो, कोऑपरेटिव बैंक हो, चाहे कोई से भी आरआरबी हो, हर एक प्रकार के बैंक देखो हमारे पास, चाहे वो बैंक आरआरबी के केस में हो तो ये भी सही है, रीजनल रूरल बैंक भी कर सकते हैं। जो प्राइमरी डीलर्स हैं हमारे पास, जो प्राइमरी डीलर्स के बारे में एक टर्म दी गई है और एक टर्म दी गई है शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक, तो जितने भी कमर्शियल बैंक हैं ऑब्वियस है वो भी कर सकते हैं। एक और तीन हम हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि एक भी होगा और तीन भी होगा, इसका मतलब प्राइमरी डीलर्स भी हो सकते हैं फिर, जो इसके तहत आरबीआई के पास उधार ले सकते हैं, आरबीआई से डील कर सकते हैं, तो पहला भी हो सकता है। और शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक जो है रेपो रेट पर सारे ही बैंक लेते हैं, आरआरबी भी लेते हैं। इसका जवाब होगा एक, दो और तीन, जबकि इसका जवाब एक और दो दिया हुआ है किसने, जो इसकी आंसर की है। मैं फिर कह रहा हूं आंसर की के अकॉर्डिंग जाओगे तो थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि सर आंसर की में यह बात नहीं समझाई जाती, नहीं बताई जाती कि क्यों उन्होंने तीन नंबर छोड़ दिया है शेड्यूल्ड कमर्शियल। और आप देखो जो सबसे पहला वाला क्वेश्चन मैंने कराया था वो चॉइस करने वाला, यानी जिसमें आपने कहा कि अर्थशास्त्र मूल्य था चॉइस से रिलेटेड, वो भी गलत करा हुआ है आंसर की ने, उसमें सप्लाई दिया हुआ है फर्म्स की।
वाइजमैन पिकॉक हाइपोथेसिस जो है, जो आप जानते हैं जिसको हमने मोर के बारे में एक टर्म दी हुई है, और ये वाइजमैन पिकॉक हाइपोथेसिस ये सपोर्ट करता है, पॉसिबिलिटी की बात करता है। ये किस बारे में सपोर्ट करता है याद रखना, ये क्या कहता है, ये कहता है कि जैसे जैसे हमारे सरकारी खर्च बढ़ता है वैसे वैसे हमारा डेवलपमेंट आता है। सरकारी खर्च में वृद्धि जब होती है ये उसको लेकर सजेस्ट करता है। और आपको याद होगा ये वाइजमैन पिकॉक वाली जो थ्योरी है जो सरकारी खर्च से रिलेट करती है, ये टीआरई थ्री के एक पेपर में भी आया था। बोर्ड मानता ही नहीं है, बोर्ड को मानना पड़ता है, बस यही तो समस्या है। इस बार का एसएससी का भी सीजीएल आया है, उसके आंसर की आई है, तमाम गलतियां उन्होंने की हुई हैं, लेकिन एसएससी वालों ने तो हर एक क्वेश्चन पर अगर आप ऑब्जेक्शन फिल करते हैं तो आपको सौ रुपए लगेंगे, हंड्रेड रुपीज आपको देने पड़ेंगे। और आप कहेंगे सर ये बड़ा एक समस्या रहती है और हम हंड्रेड रुपीज पे भी कर दें लेकिन किसी एक क्वेश्चन के लिए, और कई बार वो उसको तब भी नहीं मान लेते हैं, वो अपने अकॉर्डिंग ही चल रहे होते हैं। और यहां पर इतनी गलतियां की हुई हैं तमाम, बिहार बोर्ड कुछ ज्यादा ही कर लेता है। चलिए, who is the author of the book the theory of public finance? ये जो थ्योरी है पब्लिक फाइनेंस नाम से, the theory of public finance, ये किताब जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? इस किताब को लिखने वाले जो व्यक्ति हैं वो हैं आर ए मसग्रेव के नाम से। इन्होंने लिखा है public of theory of public finance के नाम से। तो हमारा जो पहला टाइम है, जो फर्स्ट वन आवर है लगभग, वो कंप्लीट हुआ और हमने 50 क्वेश्चन यानी कि लगभग आधे क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिए। तो जल्दी से एक बार अपना एक्सपीरियंस शेयर कर दीजिए आज की क्लास करने का, सुबह सुबह शनिवार के दिन उठने का जो आपका आ, जो एम था, जो लक्ष्य था वो पूरा तो हुआ, लेकिन क्या उससे रिजल्ट भी अच्छा मिला या नहीं? सवाल में कुछ सीखने को मिल रहा है, सवाल कुछ नए देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि हम जो क्लास में करते ही रहते हैं ऑब्वियस है वो क्वेश्चन तो सेम टू सेम रिपीट नहीं करना चाहते हम। हम चाहते हैं कि भाई नए सवाल आपको मिलें, आप सीखते हुए चले, आपका हर एक एग्जाम अच्छा हो, आप सिलेक्शन लें और हमें भी याद रखें और खुद भी लाइफ में आगे बढ़ते रहें। चलिए अगला सवाल देखिए जल्दी से, अगले एक घंटे में हमें इसे कंप्लीट करना है भाई जल्दी से, तो आप मेरे साथ ज्वाइन तो कर ही सकते हैं Careerwill ऐप पर। अगला सवाल है GST has different slab rates which include. GST में क्या क्या रेट होते हैं तो आप जानते हैं पांच, बारह, अट्ठारह और अट्ठाईस, ये चार कैटेगरी है देखो यहां बनाई गई, पांच, बारह, अट्ठारह और अट्ठाईस ये स्लैब रहते हैं। एक्सटर्नैलिटी, मैंने कहा बाह्यता, देखो बाहर से होने वाले प्रभाव, एक अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, जो एक्सटर्नैलिटी है वो हमेशा मैंने कहा अगर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हैं, पॉजिटिव को इकोनॉमीज ऑफ स्केल कहते हैं और अगर नेगेटिव हो तो उसे डिसइकोनॉमीज ऑफ स्केल कहते हैं। ये सकारात्मक और नकारात्मक economies and diseconomies of scale भी हो सकते हैं, जो बाहर से अदर फैक्टर जो प्रभावित करते हैं।
सार्वजनिक व्यय पर वाइजमैन पिकॉक कल्पना किस बात की बात करती है? जो वाइजमैन पिकॉक के बारे में बात की गई, मैं इसको अलग से भी आप लोगों को कराऊंगा इसके ऊपर, क्योंकि मैंने कहा टीआरई थ्री में भी क्वेश्चन आया हुआ है और ऑलरेडी लगभग हर एक एग्जाम में आपको इस पे सवाल मिल जाते हैं, तो मैं आपको उसमें कराऊंगा कि किस तरह इन्होंने ये बात समझाई है। लेकिन यहां पर बात यह है कि ये सारे सही है। इसमें डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट क्या होगा, कंसंट्रेशन इफेक्ट, इंस्पेक्शन इफेक्ट भी होता है। इसका मतलब ये है सर वाइजमैन की थ्योरी जो रिलेट करती है हमारी पब्लिक फाइनेंस से, जो रिलेट करती है पब्लिक एक्सपेंडिचर को बढ़ाकर देश के ग्रोथ और विकास को बढ़ाने से रिलेटेड, वो बताते हैं कि किस तरह के इंपैक्ट हमारी इकोनॉमी पर हो सकते हैं। यदि कोई एक निश्चित मात्रा से भोजन की एक अतिरिक्त इकाई का उपयोग करता है तो अन्य किसी को अपनी खपत कम करनी होगी। ये किस प्रकार की वस्तु का एग्जाम्पल है? देखो हमारे पास याद रखना पब्लिक गुड्स वो होती हैं जो सबके लिए होती हैं। जैसे कि हमने कहा हमारी स्ट्रीट लाइट है, अब ये सबके लिए है और अगर एक इसका इस्तेमाल करेगा तो दूसरे को कोई कमी करने की जरूरत नहीं होती है, यानी एक इंसान बढ़ा लेगा। अगर मान लीजिए जैसे कि नेशनल सिक्योरिटी है, ये हमारी पब्लिक गुड्स होती है, लेकिन जो हमारे एजुकेशन और हेल्थ होते हैं ये मैरिड गुड्स कहलाती हैं, और वो वस्तुएं जहां एक अगर बढ़ाएगा तो दूसरा कम करेगा। जो हमारा फूड है बेसिक तौर पर ये एक हमारी प्राइवेट वस्तु कहलाता है, निजी वस्तु, क्योंकि उसकी मात्रा सीमित है, अगर एक ज्यादा करेगा तो दूसरे को कम करना पड़ेगा। वो सारी चीजें जहां एक के बढ़ाने पर दूसरे कम करने पड़े वो प्राइवेट हैं, क्योंकि पब्लिक गुड्स के केस में किसी को कम करने की जरूरत नहीं है, हर कोई उसका उपयोग कर सकता है और वो भी फ्री में होता है, याद रखना। पब्लिक गुड्स, देखो अगला सवाल वही आया फिर से पब्लिक गुड्स का, यानी ये पब्लिक और प्राइवेट गुड्स वाले क्वेश्चन है यहां पर जो दिए गए। Public goods are non excludable, ये एक्सक्लूडेबल क्यों नहीं होती, मैंने क्या बताया आपको, क्योंकि आप कहोगे सर यहां पर एक व्यक्ति द्वारा अगर उपभोग किया जाए तो दूसरे को भी उसकी खपत कम नहीं करनी है, तो गलत हो जाएगा ना, ये तो प्राइवेट का एग्जाम्पल हो जाएगा। या कुछ लोगों को इस्तेमाल करने से रोका जाए, ये गलत। कुछ भी, कोई भी इंसान इसका सेवन करने से रोका नहीं जा सकता, हर कोई कर सकता है, फ्री कर सकता है, कोई कंपटीशन नहीं होता इनके बीच में। जैसे कि नेशनल सिक्योरिटी है, जैसे हमारी स्ट्रीट लाइट्स हैं, ऐसे हमारे पार्क बने हुए हैं, हर कोई इस्तेमाल करे इनका, ये सारी पब्लिक है। एक डायरेक्ट टैक्स जो होता है can be shifted is called, अगर किसी भी टैक्स को शिफ्ट किया जा सकता है, जो भी टैक्स हमारे शिफ्ट हो सकते हैं, शिफ्ट होने वाले टैक्सेस को डायरेक्ट कहते हैं, और जो शिफ्ट नहीं हो सकते उन सभी को इनडायरेक्ट, सॉरी, उनको डायरेक्ट कहते हैं। जो शिफ्ट हो सकते हैं उनको इनडायरेक्ट कहते हैं। माफ कीजिएगा, अगर कोई भी टैक्स है जो शिफ्ट हो सकता है उसको इनडायरेक्ट कहते हैं। जैसे जीएसटी है, ये कंज्यूमर के ऊपर शिफ्ट किया जाता है प्रोड्यूसर के द्वारा।
अगर ईडी इनफाइनाइट या जीरो है, इसका मतलब यह है कि the whole incidence is on. देखो ये बात किसकी बात की जा रही है, the whole incidence of tax. यहां पर मुझे लग रहा है ये मिस है कुछ सवाल। ऑफ टैक्स इज ऑन, यानी जो टैक्स का पूरा का पूरा भार है, अगर इलास्टिसिटी जीरो होती है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, इसका मतलब यह है कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इनफाइनाइट होती है, माफ कीजिएगा। देखो याद रखना, अगर इन ईडी, ईडी को ध्यान में रखना है, अगर इनफाइनाइट है या ईडी जो है वो जीरो है, जीरो होने पर मतलब यह है कि मांग में कोई कमी नहीं होगी, तो पूर्ण भार, पूरा भार जो होता है ना वो विक्रेता पर होता है, खरीदार पर रहता है, क्योंकि वो उसकी मांग को कम नहीं करता। और इनफाइनाइट के केस में जो पूरा का पूरा भार होता है वो विक्रेता पर होता है, याद रखना, क्योंकि अगर उसने कीमतों को बढ़ाया या घटाया, यानी ग्राहक से लिया तो ग्राहक उसकी डिमांड करना बंद कर देगा। तो आपने कहा अगर यहां इनफाइनाइट है तो इसका मतलब पूरा भार जो है वो विक्रेता को उठाना पड़ेगा। अगर ये ईडी जीरो होता तो आप कहोगे ये पूरा भार क्रेता को उठाना, खरीदार को उठाना पड़ता। तो विक्रेता यानी सेलर इनफाइनाइट की केस में। The government which taxes are least is the best, ये बात किसने कही? ये भी क्वेश्चन आंसर गलत दिया हुआ है। यहां पर वो सरकार जो इस बात में विश्वास करती है कि टैक्स की रेट जो है वो जितनी कम होंगी उतना बेस्ट होगा, ऐसी सरकारों को हम वाणिज्यवादी सरकार कहते हैं। वाणिज्यवाद सरकार का मतलब है कि इसका अर्थ ये बना वाणिज्यवाद सरकार का, जो हमारे पास सरकार होगी, जो सरकार हमारे पास होगी वो इस बात में बिलीव करेगी। पूंजीवादी विशेष ज्यादातर जो होते हैं वो इसी तरह की चीजों में विश्वास करते हैं, बिलीव करते हैं, याद रखना। तो ये मर्केंटाइलिस्ट होते हैं, यानी व्यापार वाली होते हैं। निम्नलिखित में कौन सा सार्वजनिक ऋण को भुनाने की एक विधि नहीं है, यानी कौन सा एक है जो पब्लिक डेट करने का तरीका नहीं है। अगर आपको कर्ज लेना है तो कर्ज का एक तरीका नहीं है। देखो आपको बहुत सारी बातें सवाल में पता हो ना पता हो, कई बार क्वेश्चन हमारे पास आता है, हम क्वेश्चन ट्राई करते हैं तो हमें समझ में आता है कि जवाब क्या हो सकता है। देखो उधार लेने के बहुत तरीके हो सकते हैं, लेकिन सहायता लेना से कभी उधार नहीं हो सकता। सर क्यों? सहायता वो है जो उधार नहीं होती कभी, क्योंकि उधार वापस किया जाता है, विद इंटरेस्ट किया जाता है। सहायता वन साइडेड होती है, यूनिलेटरल, वो कभी वापस नहीं की जाती, ना वापस प्राप्त की जाती है, वो हमेशा या तो दे दी जाती है या ले ली जाती है। वो ग्रांट जो होती है वो कभी लोन नहीं हो सकती। प्रिंसिपल ऑफ न्यूट्रलिटी क्या कहता है? प्रिंसिपल ऑफ न्यूट्रलिटी क्या कहता है? देखो यहां पर, और ये न्यूट्रलिटी का जो समानता का, तटस्थता का सिद्धांत है, बहुत सारे हमारे पास सिद्धांत है टैक्स को लेकर जिनमें बताया जाता है टैक्स क्या होना चाहिए। देखो जो न्यूट्रलिटी है वो सिद्धांत अलग कहता है, जो हमारा टैक्स पेइंग एबिलिटी का सिद्धांत है वो ये कहता है कि जितना इंसान के ऊपर टैक्स लगाया जा रहा है बेसिक तौर पर, वो उसकी जितनी वो पे करने की क्षमता रखता है उसके आधार पर होना चाहिए, और सरकारी व्यय से प्राप्त लाभ के भुगतान में कर का बोझ उठाना चाहिए।
देखो यहां पर न्यूट्रलिटी वाला एक कॉन्सेप्ट दिया गया है, तो ये अलग-अलग कॉन्सेप्ट होते हैं हमारे। तो यहां पर जो कॉन्सेप्ट दिए गए हैं वो ये कहते हैं कि यहां पर जितने भी जो न्यूट्रलिटी है, ये कह रहा है कि भाई जो भी हमारे पास टैक्स मिले, जो मोस्ट एफिशिएंट टैक्सेस होंगे वो इस बात पर होंगे जिससे इकोनॉमी पर कोई भी प्रभाव ना पड़े, वो सबसे अच्छा टैक्स होगा जो इकोनॉमिक डिसीजन को डिस्टॉर्ट नहीं करता, जो इकोनॉमी पर ज्यादा प्रभाव नहीं डालता, इकोनॉमी को ज्यादा नुकसान नहीं करता, ऐसे टैक्स को हमने न्यूट्रलिटी का वर्ड कहा है। न्यूट्रलिटी होल्ड नहीं करता, बियर वाला नहीं करता भाई, बियर करने वाला नहीं करता। याद रखना ये टैक्स पेइंग एबिलिटी वाला, ये principle of tax paying ability होता है। अगर आप ए कह रहे हो ना तो मैं आपको डिफरेंस बता दूं, इसे टैक्स पेइंग एबिलिटी वाला प्रिंसिपल कहा जाता है। यहां गलती मत कर देना भाई। तो याद रखना यहां पर यह बात की गई है कि वो जो डिसीजन आप ले रहे हो, जो टैक्स रिसीव कर रहे हो, मोस्ट एफिशिएंट टैक्स वो होगा जो कि हमारी इकोनॉमिक डिसीजन को डिस्टॉर्ट नहीं करता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है आप जानते हो, ऐसा डेवलपमेंट जो वर्तमान की बात करे, जो भविष्य की बात करे, जो संसाधनों का सही तरीके से उपयोग करे, संसाधनों का जितना बेहतर उपयोग करेंगे, यानी वर्तमान और भविष्य की पीढ़ी जो है दोनों के साथ मिलकर चलें, उसी को सस्टेनेबल कहते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, इनमें से कौन सा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स नहीं है? यानी जो हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, सत्रह गोल्स हैं जिसमें, और ये सत्रह के सत्रह में आपको याद है हेल्थ और वेलबींग भी है, जेंडर इक्वालिटी भी है और क्लीन वाटर भी है, लेकिन नेशनल सिक्योरिटी जैसा कोई भी हमें नजर नहीं आता है। सर हमने सत्रह के सत्रह याद करने हैं, लेकिन नेशनल सिक्योरिटी उसमें कोई नहीं है। वर्ल्ड बैंक की डेफिनेशन में एक्सट्रीमली पुअर किसे माना जाता है? वर्ल्ड बैंक कहता है कि वो इंसान एक्सट्रीमली पुअर कैटेगरी में आते हैं जिनकी इनकम किसमें होगी। भाई इस इवेंट को एक बार सभी लोग शेयर कर दें, और आप सभी लोगों को बता दूं Careerwill ऐप पर हमारा हर सेकंड मंथ में इकोनॉमी स्पेशल बैच और अभी पीजीटी इकोनॉमिक्स का बैच चल रहा है, प्रैक्टिस बैच, जिसमें प्रैक्टिस बैच में आप एस्टेट की तैयारी कर सकते हो, एमपी वर्ग वन की तैयारी कर सकते हो, आप यूपी पीजीटी की एस्टेट की तैयारी कर सकते हो किसी भी राज्य की। तो दो दशमलव एक पांच डॉलर वाला जो नई है, इससे पहले वन पॉइंट नाइन डॉलर की थी, लेकिन बाद में दो दशमलव एक पांच डॉलर की कर दी गई थी। ये वाली लाइन है। औद्योगिकीकरण होने से बताइए क्या होगा? अगर औद्योगिकीकरण आता है, देश में इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है, तो आर्थिक विकास की बढ़त कैसे होगी? तो आप कहेंगे कंट्री में अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन लाया जाता है, इंडस्ट्री को बढ़ाया जाता है, ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट को डिस्करेज करेगा, ये बात तो सर नजर नहीं आती, क्योंकि किसी भी चीज को डिस्करेज नहीं कर सकता है ये। डिस्करेज करना तो गलत हो जाएगा, डिस्करेज नहीं करना है सर, यहाँ पर ये इंकरेज, तो डिस्करेज नहीं करना है, यहाँ पर जो पहुँच है वो सीमित नहीं हो सकती। जो यहाँ पर आंसर वो ये है कि निवेश को और नवाचार को बढ़ाएँ, निवेश को बढ़ाएँ, इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएँ, इंडस्ट्रियों को बढ़ाएँगे तो देश आगे बढ़ेगा, इंडस्ट्री को बढ़ाने से ऐसा होगा। निवेश और नवाचार को प्रोत्साहित करना होगा और इस सब के लिए उनको प्रोत्साहन सब्सिडी देकर इस काम को, इंडस्ट्रियलाइजेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। What is the key potential benefit, यानी अर्थव्यवस्था में अगर एफडीआई आती है तो इससे क्या फायदा होगा? अगर कोई एफडीआई आती है, किसी भी सेक्टर में एफडीआई आती है, तो इसका मतलब यह है कि वो साथ में टेक्नोलॉजी, अपनी स्पेशलाइजेशन, एक्सपर्टाइज, वैश्विक बाजार तक पहुँच को भी लेकर आएगी। क्योंकि एफडीआई आएगी तो हम इंटरनेशनल बनेंगे, एफडीआई आएगी तो बहुत सारी कंपनीज अपने साथ अपना इनोवेशन वगैरह लेकर आएँगी। जो एफडीआई है उसके बहुत सारे बेनिफिट हैं और उसी में से एक बेनिफिट ये है कि प्रौद्योगिकी विशेषज्ञता, क्योंकि जो एफडीआई है वो हमेशा बड़े स्केल पर, लार्ज स्केल पर की जाती है। रैगनर नर्क्स कहते हैं कि हम अपने देश में जो कंट्रीज हैं वो गरीबी को दूर कर सकती है, किससे बताइए? गरीबी को दूर किया जा सकता है किससे? तो गरीबी को दूर करना है अगर तो वो किससे किया जा सकता है बताएँ मुझे। तो गरीबी को दूर करने के लिए, गरीबी को दूर करना है अगर तो ऐसी पॉलिसी बनाइए जिससे आपका इन्वेस्टमेंट बढ़े, जिससे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो, लोग सेविंग करें, लोगों की आय बढ़े। जनसंख्या बढ़ाने से नहीं हो सकता, जनसंख्या में वृद्धि करने से तो नहीं हो सकता, यहाँ पर कृषि विकास करने से नहीं होगा क्योंकि कृषि में तो बहुत कम उत्पादकता है, विदेशी सहायता से नहीं हो सकता। आपने कहा सी ऑप्शन होगा जो बेहतर है, निवेश को बढ़ाना और इंडस्ट्रियलाइजेशन। संतुलित और असंतुलित ये दोनों विकास के मॉडल हैं, और संतुलित और असंतुलित विकास, देखो संतुलित विकास हो और असंतुलित विकास अगर हो दोनों, तो इसका अर्थ क्या बनता है सर कि हमारे पास एक ऐसा विकास है, एक ऐसी तकनीक है जो स्थिर है और एक ऐसी है जो अस्थिर है। ये दो अलग-अलग चीजें हमारे पास और इन दोनों के बीच में क्या होगा, यहां पर एक अंतर आपको बताना है संतुलित और असंतुलित में। संतुलित और असंतुलित के बीच में एक अंतर बताना है। देखो संतुलित का मतलब है जो सबको बराबर लेकर चले, ऐसा विकास जो सभी क्षेत्रों को बराबर लेकर चले, और असंतुलित का मतलब है जो किसी एक क्षेत्र की बात करे। असंतुलित का मतलब है कोई एक सेक्टर तो बढ़ रहा है, लेकिन संतुलित का मतलब है सारे बढ़ने चाहिए। संतुलित कहता है सारे बढ़ेंगे और असंतुलित कहता है कोई एक सेक्टर बढ़ेगा। रॉडन की जो बिग पुश थ्योरी है वो क्या कहती है, यानी बाहर से, यानी अगर पुश किया जाए, धकेला जाए, धक्का लगाया जाए तो इससे बेनिफिट मिलता है। जो रॉडन है हमारे, इनकी जो बिग पुश थ्योरी है वो ये कहती है कि अगर हम किसी भी जो विदेशी सहायता है हम उसको लेकर अगर काम करें, जनसंख्या के बढ़ने से, जनसंख्या वृद्धि से कोई मतलब नहीं है।
जनसंख्या के साथ तो इसका कोई अर्थ नहीं है भाई, याद रखना। अगर हम एक साथ मिलकर समन्वित तरीके से, अच्छे तरीके से प्रयास करें, एक कोऑर्डिनेशन करें, मल्टीपल करें, विदेशी सहायता से नहीं है, निवेश कह सकते हो, विदेशी निवेश से होगा। यानी सिद्धांत कहता है कि क्षेत्रों में समन्वित और एक साथ प्रयास अगर हम करें तो मिलकर अगर धक्का लगाएँगे ना, अगर मिलकर धक्का लगाएँगे तो आप कहेंगे सर फिर वो आगे बढ़ जाएगा। हमें जरूरी है कोऑर्डिनेट होकर, एक साथ होकर धक्का पुश करना इन्वेस्टमेंट बढ़ाने से। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? मार्क्स का मूल्य सिद्धांत। ये मार्क्स की एक थ्योरी है, कार्ल मार्क्स के बारे में बात हो रही है, मार्क्स की लेबर थ्योरी है। मैं इसके बारे में अलग से कराऊँगा, इस सवाल पर अभी मैं फोकस नहीं कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसके बारे में अलग से देखेंगे। माल्थस के अनुसार जो रिलेशनशिप है जनसंख्या और फूड सप्लाई के अंदर वो क्या होगी? माल्थस क्या कहते हैं भाई? देखो माल्थस यही कहते हैं ना, जनसंख्या जो बढ़ती है वो बहुत तेजी से बढ़ती है, क्योंकि जनसंख्या की वृद्धि जो है वो बहुत ज्यादा तेज होती है, जबकि फूड सप्लाई की वृद्धि कम होती है। खाद्य आपूर्ति जो है उसकी वृद्धि जो होती है उसके मुकाबले जनसंख्या ज्यादा तेजी से बढ़ती है। इस बात को इन्होंने माल्थस ने अपनी थ्योरी में कहा है। What are potential advantage of economic planning? Economic planning का एक पोटेंशियल एडवांटेज क्या होगा? What is a potential advantage of economic planning? तो आप मुझे बताएँगे जो इकोनॉमिक प्लानिंग है इसका एक पोटेंशियल एडवांटेज क्या होता है? अगर आप प्लानिंग करते हैं तो प्लानिंग करने से क्या होगा? आप अपने संसाधनों का बहुत अच्छे तरीके से, बहुत बढ़िया तरीके से इस्तेमाल करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार सहयोग खत्म हो जाएगा नहीं, बल्कि कहोगे आप अपने संसाधनों का बहुत अच्छे से बेहतर तरीके से उपयोग कर सकते हो। इसीलिए हमने कहा हम प्लानिंग करते हैं और प्लानिंग हमारी चीजों को बेहतर बनाती है। चलिए भाई, वैसे यहाँ पर ए भी सही लग रहा है, दीर्घकालिक लक्ष्यों की प्राप्ति करना, क्योंकि हमें इकोनॉमिक एक्टिविटीज को टुवर्ड लॉन्ग टर्म गोल्स को भी एड्रेस करते हैं, और मार्केट फेलियर कैसे रोका जाए इसकी भी बात करते हैं। Complete income inequality among all citizen, ये तो नहीं हो सकता, या बी तो नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता, लेकिन इसका आंसर ए भी सही नजर आ रहा है मुझे, क्योंकि संसाधनों का इष्टतम बेहतर और दक्षता के साथ उपयोग करने की ओर जाता है, और साथ में ये भी है। अब ये आंसर की पे डिपेंड करेगा सर, टाइम फिक्स्ड होता है, फाइव ईयर के लिए होता है, ये हमेशा संसाधनों की ओर लेकर जाता है, एफिशिएंस करता है। इकोनॉमिक एडवांटेज ये भी हो सकता है भाई, ए भी हो सकता है, सी भी हो सकता है। आंसर की में क्या दिया गया है वो देखा जाएगा, ए और सी दोनों ठीक हो सकते हैं इसके।
एडम स्मिथ की थ्योरी जो ग्रोथ से रिलेट करती है उसका प्रमोशन किसने किया, यानी वो किससे रिलेट करती है? जो एडम स्मिथ है उनका सिद्धांत जो है वो किससे जुड़ा हुआ है? आप जानते हो एडम स्मिथ जो है वो पूंजीवाद से जुड़े हैं, कार्ल मार्क्स जो है वो समाजवाद से जुड़े हैं। आंसर की में क्या दिया वो देखा जाएगा उस केस में, दोनों बातें सही नजर आती हैं। एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज थ्योरी जो इंटरनेशनल ट्रेड की है वो किसने दी है? आप देखिए इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर जो एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज और कंपैरेटिव कॉस्ट एडवांटेज एक थ्योरी है जो रिकार्डो की है और एक थ्योरी है जो एडम स्मिथ की है। तो एडम स्मिथ कहते हैं एब्सोल्यूट कॉस्ट एडवांटेज और रिकार्डो कहते हैं कंपैरेटिव कॉस्ट एडवांटेज के नाम से। हेक्शर ओहलिन थ्योरी है और ये थ्योरी भी आपकी इसी से रिलेट करती है, यानी ये भी आपकी मॉडर्न जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसी से रिलेट करता है, याद रखना। लेकिन ये थ्योरी रिलेट करती है अवसर लागत पर, ये थ्योरी रिलेट करती है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पर, और ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में बताती है कि इंटरनेशनल थ्योरी जो इंटरनेशनल ट्रेड की जो सबसे लेटेस्ट थ्योरी है रिकार्डो और एडम स्मिथ के बाद वो ये वाली थ्योरी है जो बताती है कि हमें किस तरह से अपनी अवसर लागत का इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। एडवांटेज वाली जो थ्योरी दी गई है, ये सारी थ्योरीज हमारी हेक्सर ऑहलिन थ्योरी भी इसी में आती है। जो प्राइस ऑफ एक्सपोर्ट और इंपोर्ट है इसको क्या कहा जाता है? देखो जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के प्राइस का रेशियो होता है उसे टर्म ऑफ ट्रेड कहते हैं, यानी इसे टर्म ऑफ ट्रेड कहते हैं, टर्म ऑफ ट्रेड कहते हैं, टर्म ऑफ ट्रेड कहते हैं। ये तीनों ही सही है वैसे तो, लेकिन अब क्योंकि इनमें से कोई एक चुनना है तो इसे net barter term of trade कहते हैं। यानी टर्म ऑफ ट्रेड का मतलब होता है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के प्राइस का रिलेशन बनाना। अब इसमें ग्रॉस नेट और ये लगे, इनकम तो नहीं होता है ग्रॉस और नेट में, तो नेट वर्ड का इस्तेमाल आप करेंगे आंसर के लिए। The single factorial terms of trade was devised by, व्यापार की एकल तथ्यात्मक शर्तें, ये तथ्यात्मक शर्तें जिसे हम टर्म ऑफ ट्रेड कहते हैं, मैंने बताया अभी ये जो रिलेशन हमारे पास आता है इसी को टर्म ऑफ ट्रेड भी कहते हैं। ये बात अभी आपने याद रखनी है और ये याद रखना है सर, इनसे रिलेटेड भी हमारे पास कई सारे व्यक्ति, अब ये क्या है ना टर्म है, ये वाइनर नाम के व्यक्ति ने टर्म दी हुई है जिसे हम टर्म ऑफ ट्रेड कहते हैं, यानी एक्सपोर्ट इंपोर्ट के प्राइस का रिलेशन। आईएमएफ की स्थापना किस वर्ष में हुई? वैसे आईएमएफ की स्थापना 1945 में हुई है, लेकिन इसमें ऑप्शन दिया नहीं गया है 1945 का, 1946 माना इन्होंने। 1945 के अंदर ये स्थापना हुई है। 1944 में आईबीआरडी बना जिसे वर्ल्ड बैंक कहते हैं, जिसे वर्ल्ड बैंक कहते हैं वो 46 में, 44 में, आईएमएफ 45 में एक साथ बने। डब्ल्यूटीओ किस एग्रीमेंट के तहत बना? देखो डब्ल्यूटीओ में उन्नीस सौ चौरानवे में, क्योंकि डब्ल्यूटीओ बना है 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को, तो मोरक्को के मराकेश में।
जो डब्ल्यूटीओ बना है बताओ कब बना है? आप कहोगे सर डब्ल्यूटीओ जो बना है वो बना है 1994 में, उन्नीस, 1994 में मतलब उसकी बात हुई है 95 में डब्ल्यूटीओ को बनाया गया और उसके लिए हमारे पास जो एग्रीमेंट साइन किया गया था वो मैराकश मोरक्को में किया गया था 1944 में। बनाने का फैसला तो उरुग्वे राउंड में हो गया था, तो मैराकश में इसको बनाने का एग्रीमेंट जो है वो 94 में साइन हुआ था। अगर कोई कंपनी है जिसे यूनिकॉर्न कहते हैं, इसका क्या मतलब है? यूनिकॉर्न कहने का मतलब है कि अगर कोई कंपनी की वैल्यू एक बिलियन डॉलर या इससे ज्यादा हो जाए, अगर कोई भी कंपनी की वैल्यू वन बिलियन डॉलर या इससे ज्यादा हो जाए तो उसी को आप कहते हो कि सर स्टार्टअप कहते हैं, उसी को हम यूनिकॉर्न स्टार्टअप कहते हैं। गोल्डन रेवोल्यूशन जो आया वो किससे रिलेट करता है? स्वर्णिम क्रांति शब्द जो आया वो किससे रिलेट करता है? दालों के लिए जो है वो येलो रेवोल्यूशन है, जूट के लिए गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन है, गोल्ड के लिए तो कोई रेवोल्यूशन नहीं है इनमें से। बागवानी और हनी, बागवानी और शहद के लिए जो आए थे वो गोल्डन रेवोल्यूशन थे। बैंकिंग, इंश्योरेंस और टूरिज्म ये इंडियन इकोनॉमी के किस सेक्टर में आते हैं? बैंकिंग, इंश्योरेंस और टूरिज्म ये प्राइमरी है, सेकेंडरी है या टर्शरी है? तो आप कहेंगे सर अगर इनके सेक्टर की बात की जाए तो ये सेक्टर जो है हमारे पास वो टर्शरी हो जाएगा, क्योंकि ये सेवाएँ होती हैं और ये तृतीयक क्षेत्र या सेवा क्षेत्र है। इंडिया में लैंड रिफॉर्म्स करने की वजह क्या थी? भूमि सुधार किए गए, जमींदार थे, बहुत बड़े-बड़े जमींदार लैंडलॉर्ड थे, उनकी जमीनों को लिया गया और साथ में वो जमीनों को दूसरों के साथ शेयर किया गया। एक मुख्य कार्य क्या था? <coughs> क्या लगता है आपको? तो आप कहेंगे सर इसका यही तरीका था, सबसे बढ़िया तरीका था कि जमीन को बराबर किया जाए, जो भूमिहीन किसान जिनके पास भूमि नहीं है उसको बराबर किया जाए, पुनर्वितरण किया जाए, रीडिस्ट्रीब्यूशन, कि जिसके पास ज्यादा उससे लिया जाए, जिसके पास कम है उसको दिया जाए। इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन आपका सही हो सकता है बताना, कौन सा कॉम्बिनेशन है भाई? नाबार्ड इंडस्ट्रियल के लिए लोन देता है, आप कहोगे जी ये गलत है, नाबार्ड कभी इंडस्ट्री के लिए लोन नहीं देता। आरबीआई कभी दीर्घकालीन लोन नहीं देता, क्योंकि आरबीआई कभी किसी को लोन नहीं देता बैंक के अलावा। जो आईडीबीआई है वो शॉर्ट टर्म नहीं देता, बल्कि आर, आरआरबी मतलब ग्रामीण बैंक, जो ग्रामीण बैंक है वो एग्रीकल्चर के लिए लोन देते हैं, क्योंकि नाम ही है ग्रामीण बैंक और ग्रामीण बैंक लोन देते हैं एग्रीकल्चर के लिए। इनमें कौन सा ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर नहीं है इंडिया में? इनमें कौन सा सेक्टर जो है वो ऑर्गेनाइज सेक्टर नहीं है इंडिया में? जब आप इंडिया के ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर टर्म पढ़ते हो तो ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर जो है उस टर्म में अगर आप ध्यान से देखो तो जितने भी मनी लेंडर्स होते हैं, साहूकार, क्योंकि ये कोई भी रूल के अकॉर्डिंग नहीं चलते हैं सर, बैंक कोई भी हो रूल के अकॉर्डिंग चलेगा, इंश्योरेंस कंपनी संस्था हो कोई, सारे रूल के अकॉर्डिंग चलेंगे, सारे रूल्स रेगुलेशन होंगे। साहूकार जो हो गया वो अपनी अपनी इच्छाओं के हिसाब से लोन देगा, वो इसमें नहीं आ सकता।
जो इंडिया में एफडीआई हुई है पिछले वर्षों में, उसमें नंबर एक पर कौन है? क्योंकि हम देख रहे हैं लगातार इस सवाल को भी पढ़ते हैं कि हमारे पास सबसे ज्यादा एफडीआई जो भारत को प्राप्त होती है वो सिंगापुर से है। सबसे ज्यादा एफडीआई कहां से मिलती है? सिंगापुर से आती है। उसके बाद मॉरिशस से है। अगर कोई अनऑर्गेनाइज सेक्टर है तो इसका क्या अर्थ बनता है? अगर कोई भी सेक्टर है और वो अनऑर्गेनाइज्ड है, इसका क्या मतलब है कि वहां पर क्या हो सकता है? अगर कोई सेक्टर अनऑर्गेनाइज्ड है तो कोई भी सेक्टर है, अब अगर वो अनऑर्गेनाइज्ड है, अगर वो अनऑर्गेनाइज्ड है तो वहां पर सामान्य तौर पे मजदूरी कम मिलती है, सोशल सिक्योरिटी का बेनिफिट नहीं मिलता है, पुअर वर्किंग कंडीशंस रहती हैं, क्योंकि वहां चीजें बेहतर नहीं हो पाती हैं। इसीलिए आप कहोगे सर वेजेस भी कम है, सोशल सिक्योरिटी भी नहीं होती और अच्छी कंडीशन नहीं होती है। सरकारी हो बड़ी प्राइवेट कंपनी तो फायदे ज्यादा नजर आएंगे। डब्ल्यूटीओ में ग्रीन बॉक्स वर्ड किसके लिए इस्तेमाल होता है? जब हम वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं तो उसमें ग्रीन बॉक्स जो शब्द है ये किस लिए इस्तेमाल होता है? ऑप्शन बी भी हो सकता है। देखिए क्या है था, गरीबी और आय असमानता की कमी। भाई ये फॉर्म अनऑर्गेनाइज से इसका गरीबी का क्या मतलब है? क्या कोई सरकारी नौकरी करने वाला गरीब नहीं हो सकता? मींस कहने का वो कम इनकम वाला नहीं हो सकता? क्या प्राइवेट वाले ही गरीब होंगे? नहीं, ऐसा नहीं है। आय असमानता से कोई लेना देना नहीं है, वो गरीबी का कारण अलग बात होती है। ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज में काम करने पर डिपेंड करता है कि वहां सुविधाएं क्या मिलेंगी। बी नहीं हो सकता भाई उसका। तो आपने कहा डब्ल्यूटीओ में जिन चीजों को याद रखना एनवायरमेंटल से रिलेट करती हैं, एनवायरमेंट रिलेटेड चीजें होती हैं, उन चीजों को ग्रीन कहते हैं। ग्रीन का मतलब ही एनवायरमेंट रिलेटेड होता है हमेशा। ग्रीन का मतलब हमेशा एनवायरमेंट से जुड़ा होता है, जो सब्सिडी प्रोवाइड करते हैं। जो चार ऑप्शन या डी ऑप्शन है, जो चार नंबर है वो बेस्ट होगा इसके लिए। इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार बिहार सॉरी जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट ने अपने बजट का कितना, ये फैक्ट क्वेश्चन है। देखो मैं फैक्ट वाले क्वेश्चन नहीं दे रहा हूं आपको, क्योंकि सर अब मैं आपको याद कराऊंगा ना तो ये गलत हो जाएगा। ये फैक्ट सवाल है, इस क्वेश्चन को छोड़ देंगे क्योंकि सर फैक्ट बदलते हैं। लेकिन हाँ, इसी तरह का सवाल आप 2024 के लिए देख पाओगे तो 2024-25 के बजट में अब यही सवाल आ जाए कि बताओ कितना गवर्नमेंट के लिए किया है, तो इसके लिए आपको मेरी क्लास देखनी है बजट 2024-25। आप किसी राज्य विशेष की चाहें तो भी देख सकते हो। इकोनॉमिक सर्वे के अकॉर्डिंग एक राज्य परसेंटेज ऑफ जीडीपी कितना खर्च होगा, आपने कहा यह भी एक फैक्ट क्वेश्चन है। अब ये 2022-23 का सर्वे के आधार पे पूछ रहा अभी तो 23-24 का और अब 24-25 का सर्वे आ जाएगा। ये वाला भी एक हमारे पास है कि हमारे देश की लगभग कितने प्रतिशत आबादी जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करती है, कितने प्रतिशत लोग कुल आबादी का सिर्फ खेती करते हैं। प्राइमरी सेक्टर तो बड़ा है वैसे, प्राइमरी सेक्टर तो ऑब्वियस से बड़ा है, लेकिन सिर्फ खेती कर रहे हैं जो लोग, लगभग 45% लोग जो हैं वो सिर्फ खेती कर रहे हैं, लगभग आधी आबादी बनती है जो हमारी प्राइमरी में आती है। ये दो सवाल बिल्कुल फैक्ट वाले थे, याद रखना। <coughs> अगर मैं सर्विस सेक्टर की बात करूं, सर्विस सेक्टर कभी भी उद्योगों से रिलेट नहीं करता। इसमें धीमी वृद्धि देखी गई, ये भी गलत है। ये जीडीपी का लगभग 30% नहीं करता है, तो ये मान लूंगा मैं सही है। वैसे ये बात ठीक नहीं है कि सबसे छोटा योगदान करता है रोजगार के मामले में। रोजगार के विषय में सबसे ज्यादा लोग प्राइमरी में काम करते हैं, उसके बाद सेकेंडरी टर्शियरी में लगभग बराबर करते हैं सर। लेकिन ये बात है हमें, ये तीनों हमारे गलत है, ये बात बिल्कुल 100% करेक्ट है। ये तीनों गलत है, बी सी और डी, तो ए बचता है वही ठीक होगा। लगभग इस समय जीडीपी में योगदान सर्विस का सबसे बड़ा होता है। नीति आयोग का क्या काम है? तो नीति आयोग का काम है सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना और डिसेंट्रलाइज करना, यानी कि अकेली सरकार सारे काम ना करे, जरूरत के हिसाब से अलग अलग रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको डिसेंट्रलाइज करना। और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का मतलब होता है राज्य और केंद्र दोनों को मिलाकर चलना। जब आप दोनों को मिलाकर चलते हो तो उसे कोऑपरेटिव फेडरलिज्म कहते हो। ये एक बिहार से रिलेटेड है, बिहार की जीके पर बेस्ड एक सवाल है जो हम नहीं करा रहे हैं इस क्लास में भाई। बिहार जीके का एक सवाल है जो छोड़ सकते हैं। ये भी सवाल बिहार जीके का ही है, बिहार पर इकोनॉमी पर, बिहार की करंट पर अर्थव्यवस्था पर दस दशमलव नौ आठ प्रतिशत है, इसका ए ऑप्शन है वैसे करेक्ट। बिहार का ही ये सवाल है, बिहार की पर कैपिटा इनकम का। ये बदल जाएंगे ये सारे क्वेश्चन, अब 2021-22 थोड़ी पढ़ेंगे हम, अब बदल चुका है। ये भी सवाल आपका, बिहार में तीन समृद्ध जिले हैं जो उनमें कौन सा नहीं आता, तो बेगूसराय, मुंगेर आता है, पटना, सीतामढ़ी है, नहीं आता। हाँ, average is most affected by extreme observation. अगर कोई भी ऑब्जर्वेशन आता है तो सबसे ज्यादा प्रभावित किसे करता है? देखो कोई भी नया चर जुड़ जाए तो किसको सबसे ज्यादा प्रभावित करता है, ये स्टैटिक्स का एक क्वेश्चन है, ये स्टैटिक्स का एक क्वेश्चन है, याद रखना। तो ये स्टैटिक्स का एक क्वेश्चन है भाई, तो सबसे ज्यादा मीन को प्रभावित करते हो, अर्थमेटिक मीन जो होता है सबसे ज्यादा मीन जो है वो हमेशा प्रभावित होता है। एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में याद रखना, ये एक सवाल है, मैं आपको बताऊंगा आगे, लेकिन मीन मोड मीडियन और तीनों बराबर होते हैं, मीन मोड मीडियन तीनों बराबर होते हैं, याद रखना। और याद रखना कोरिलेशन क्या कहता है, एक चर का दूसरे चर के साथ क्या संबंध होगा, एक का दूसरे के साथ जो संबंध होगा उसे कोरिलेशन are कहते हैं। ये प्लस और माइनस वन हो सकता है। आर जो प्लस माइनस वन है पॉजिटिवली भी रिलेट कर सकते हैं, नेगेटिवली भी रिलेट कर सकते हैं। वैसे आर जो है वो जीरो भी हो सकता है। आर जो है वो प्लस वन से लेकर माइनस वन तक होगा। आर जो है वो प्लस वन से लेकर माइनस वन तक होगा, यानी कि अगर एक चर में वेरिएबल में परिवर्तन होगा तो उससे दूसरे में क्या होगा, उसका इंपैक्ट निकालने की कोशिश करते हैं। तो जो आर है, जो कोरिलेशन है, ये प्लस वन भी हो सकता है, माइनस वन भी। अगर प्लस वन है तो इसका मतलब पॉजिटिव रिलेट करते हैं और माइनस वन है तो इसका मतलब दोनों नेगेटिव रिलेट करते हैं। आर प्लस माइनस वन की रेंज में होता है। ये है आपके हंड्रेड क्वेश्चन जो मैंने कंप्लीट करा दिए हैं। और आप देखिए भाई, ये बहुत सारी चीजें मैंने कराई। मैंने आपसे कहा था कि लगभग दो घंटे के आसपास क्लास रहेगी, लेकिन हमने लगभग डेढ़ घंटे की क्लास में ये क्वेश्चन कर लिए हैं, क्योंकि सवाल का स्टैंडर्ड थोड़ा हल्का ही था, अच्छा था, कम नहीं था, लेकिन बहुत ज्यादा भी नहीं कह सकते आप इसे। और लगभग जो भी स्टेट वगैरह एग्जाम होते हैं सभी में इसी लेवल के सवाल पूछे जाते हैं, क्योंकि इसमें आपके पास कंटेंट में वैरायटी बहुत है, लगभग हर चीज को इसमें सेलेक्ट किया गया, हर तरह का सवाल पूछा गया इसके अंदर है, इसलिए जरूरी है। और ऑब्वियस है आप इस वीडियो को देखेंगे, बहुत अच्छी भी है आपके लिए सब चीजें करना, लगातार प्रैक्टिस करना, कुछ नई बातों को सीखना, अपने नोट्स को अपडेट करना, वहां कुछ नई चीजें लेकर आना। मैं इसके बाद अगली सीरीज भी अगले लेकर भी आने वाला हूं, उसको भी आप मेरे साथ देखेंगे। छोटी छोटी वीडियोज जो मैं लेकर आता हूं एवरी डे, उनको आप देखेंगे साथ में। ये चीजें आपको बहुत बेहतर बनाएंगी, लगातार आपको बस करना ही है चीजें। आज के लिए मैं इतना रख रहा हूं, अगली क्लास में मिलेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you everyone, thank you so much.